जो नोट्स मैं आपको दे रहा हूं आज ये आपको बहुत काम आने वाले हैं, बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं। तो सिंपल सरल तरीके से चैप्टर को आप समझ भी लोगे, पढ़ भी लोगे और अपने नोट्स को भी याद कर लोगे। मतलब यहां से उठा के आप सीधे सीधे question आंसर्स कर सकते हो अपने स्कूल के अंदर। तो फिलहाल यार हम लोग पैसे कौड़ी की बात करेंगे इधर, ठीक है, मस्त एकदम अपन अपन सेट करेंगे बिजनेस पूरा। तो भाई लोग एकदम बने रहना। देखो यार वीडियो छोड़ के जाओगे तो बहुत पछताओगे, पहले बता रहा हूँ यार। कोविड नाइनटीन में जब बच्चे अपने घर में बंद हो गए, जब स्कूल बंद हो गए, तो आपने देखा होगा ऑनलाइन एजुकेशन कितना ज्यादा ग्रो किया है, है ना। ऑनलाइन एजुकेशन का डिमांड आया क्योंकि बच्चे डिमांड मार्केट में क्रिएट हुआ। तो कई बार ये question उठता है कि सर ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज में डिफरेंस क्या होता है। देखिए ऑर्गेनाइज सेक्टर वो होता है जहां पे टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट फिक्स होते हैं, लोगों को पता होता है कि आपको क्या काम करना है, प्रॉपर टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं। तो क्या हाल चाल मेरे उड़ानियंस, सब बढ़िया चल रहा है लाइफ के अंदर। यार मैंने सोचा कि क्यों ना आप बच्चों से आज चाय पे थोड़ी चर्चा कर ली जाए, ठीक है। और चाय पे चर्चा, अच्छा चाय से मुझे याद आया, मुझे एक question का answer दो। वैसे मेरे मन में ना बहुत देर से बात घूम रही थी कि आ, जो चाय कॉफी मम्मी घर पे बनाती है वो वाली चाय कॉफी और वो जो आपके दुकान में मिलती है ना, जो बाहर एकदम घर के पास में होती है ना छोटी सी चाय की दुकान, जहाँ बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं, खासकर हमारे जो चाचा ताऊ वगैरह होते हैं, वो सुबह सुबह आपको काफी हद तक वहां मिल जाएंगे, है ना। इनफैक्ट ये बड़ा नॉर्मल कल्चर है कि अगर आप, मैं ये कहूं आपसे कि इंडिया रन्स ऑन चाय, तो ये गलत नहीं होगा। हालांकि चाय एक ऐसी चीज है जो भैया यहाँ पे जो इंट्रोड्यूस करने वाले लोग थे वो थे आपके गोरे लोग, ब्रिटिशर्स, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स ने चाय चाय जो है भारत में बढ़िया इंट्रोड्यूस किया और हमने जो है उस चाय को अपने लाइफ में इंट्रोड्यूस कर लिया, है ना। अच्छा, अब अगर आप देखो सुबह सुबह का भारत के जितने भी शहर, चाहे कोई भी शहर ले लीजिए, और हर शहरों में हर मोहल्ले में आपको एक ना एक सुबह सुबह चाय की दुकान मिल जाएगी, जहां पांच छह लोग बैठे हुए अखबार पढ़ रहे होंगे, न्यूज़पेपर पढ़ रहे होंगे, साथ ही साथ चाय पे बहुत सारी चर्चा हो रही होगी। कोई सरकार को कुछ बोल रहा होगा, कोई किसी मिनिस्टर को बोल रहा होगा, कोई आपस में ही लड़ रहा होगा, और कोई पड़ोस के किसी ना किसी गॉसिप को डिस्कवर कर रहा होगा। नॉर्मल है, ठीक है। अब आपको यह बात पता है क्या कि जो आपके पास वाली दुकान है, जो चाय की दुकान है, जहां पे मेरे भी स्पॉन्सर्ड समोसे बिक जाते हैं भाई, आपको पता है डीके समोसा भंडार के समोसे, हाँ तो एकदम ओपी है भाई। तो अगर आप देखोगे तो उस चाय की दुकान में और जो चाय आपकी मम्मी बनाती है उसमें क्या फर्क है। अब क्योंकि मेरे हाथ में आज चाय है, मैंने सोचा चलिए चाय पे चर्चा करते हैं। हालांकि मैं बहुत कम पीता हूं, बच्चों को पता है ये चीज, तो मैंने सोचा लेकिन आज बच्चों से बात करनी है तो थोड़ा चाय पे चर्चा कर लेते हैं। अब क्या है कि उसमें डिफरेंस क्या है, कभी आपने सोचा कि दोनों में क्या डिफरेंस है? अब एक बच्चा कहेगा सर वो पास वाले जो अंकल है ना, क्या मस्त कड़क अदरक डाल के बनाते हैं भाई, मजा ही आ जाता है, और मम्मी अदरक थोड़ा कम डालती है, शायद ये वाला डिफरेंस है। वेल economics की भाषा में this is not the difference is the, और economics की भाषा में डिफरेंस कुछ और है इज द. यानी कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि जो चाय आपके दुकान के बाहर मिलती है, यानी दुकान पे मिलती है, उस चाय के आप पैसे पे करते हो। समझ में आया? यानी जब रुपया खर्च करोगे पांच दस रुपया, तब वो जो है भैया आपको चाय पिलाएंगे। और अपनी मम्मी से अगर आपको बोलना हो तो मम्मी को आप कोई पैसे नहीं देते, ठीक है। यानी अगर आप देखोगे तो मम्मी का वाली जो चाय है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए, आप कोई पैसे नहीं दे रहे हो, मम्मी आपसे पैसे नहीं मांग रही कि दस रुपए ला भाई तब तेरे को चाय पिलाऊंगी। या फिर अगर आप बात करो उन भाई दुकान वाले भैया की, तो वो आपसे पैसे मांग रहे हैं, जब उनको आप आठ दस रुपए दोगे तब जाकर के वो आपको चाय पिलाएंगे।
डन है, सॉलिड है। अच्छा, अब अगर मैं बात आपसे ये पूछूं कि यार इन दोनों में फर्क क्या है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो इन दोनों का पता है कि डिफरेंस क्या है। नंबर वन, अगर मैं बात करूं चाय वाले भैया की, तो economics की भाषा में उन्होंने जो काम किया उसके उन्हें पैसे मिल रहे हैं, तो ऐसी एक्टिविटीज को हम कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज, ठीक है। और अगर मैं बात करूं आपके मम्मी की, तो आपकी मम्मी ने चाय बना के आपको दी बिकॉज आप उनके बच्चे हो, आपसे प्यार करती हैं और आपका डिमांड था तो मम्मी ने पूरा कर दिया, लेकिन उसके उनको कोई पैसे नहीं मिल रहे, काम उन्होंने भी किया लेकिन economics की भाषा में उसको उनको कोई भी पैसे नहीं मिल रहे, तो ऐसी एक्टिविटी को हमने कहा कि नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है, डन। चलिए, तो काम यहां दोनों लोग कर रहे हैं, लेकिन economics उस काम को ज्यादा अप्रिशिएट कर रही है जहां पे पैसे जनरेट किए जा रहे हैं, इनकम जनरेट की जा रही है। और आज का जो हमारा चैप्टर है ना बेटा, वो आज का चैप्टर कुछ ऐसी एक्टिविटीज के बारे में, कुछ ऐसी चीजों के बारे में। तो देखो, आप देखोगे किसी भी देश के अंदर, किसी भी स्टेट के अंदर, किसी भी शहर के अंदर लोग बहुत सारा काम धंधा करते हैं, लोग बहुत सारा काम करते हैं, लेकिन हर एक काम को करने से पैसे नहीं आते। तो जिस काम करने से पैसे आते हैं ना, हमने क्या किया है कि उस कामों को थोड़ा और बढ़िया तरीके से स्टडी किया है। हम लोग ट्राई करते हैं कि उन कामों को और कैसे बेहतर बनाया जा सके और कैसे बढ़िया बनाया जा सके, ताकि जो है ग्रोथ हो इंडिविजुअल इंसान की भी और अल्टीमेटली अपने देश की भी, है कि नहीं बच्चों। और कभी-कभी जब सब चीज एकदम हौच-पौच हो जाती है तो उसको बेटर है कि सेग्रीगेट कर लेना, उसको बेहतर है डिवाइड कर लेना, अलग-अलग क्लासिफाई कर लेना। और तभी हमने क्या बना दिया है इस economy के अलग-अलग सेक्टर्स। तो हमने क्या किया कि लोगों का जो एक्टिविटी है, जो नेचर ऑफ एक्टिविटी है, उसके बेसिस पे उनको डिवाइड कर दिया, अलग-अलग डिवाइड कर दिया, है ना, ताकि हम उसकी एक्टिविटीज को ज्यादा अच्छे से पढ़ पाए, उनकी प्रॉब्लम्स को समझ पाए, उसको सॉल्व कर पाए, ताकि वो चीजें ग्रो करें, है ना। बिकॉज अगर ग्रो करेंगी, ज्यादा इनकम कमाएंगी, ज्यादा पैसा आएगा, तो अल्टीमेटली भाई सबका फायदा होगा, है ना। इसी को हम कहते हैं बच्चों sectors of the Indian economy, ठीक है। चल तो आइए बात करेंगे, क्लास को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। आप बच्चों भी फटाफट से अपना चाय बिस्कुट नाश्ता सब ले आओ और हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी एक मस्त कहानी। चलिए तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं हमारा बड़ा मस्त टॉपिक। मैं अपना पेन उठा लेता हूं, यानी बिकॉज इस पेन से ही जो है आगे की कहानी मैं लिख पाऊंगा, नहीं तो लिखूंगा कैसे, है ना। चलो तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आप देखिए क्या करेंगे, इस पन्ने को पलटते हैं। पर आज मैं किताब लेकर के आया हूं आपके लिए, डिजिटल किताब। तो डिजिटल किताब है, बिलीव मी यार, जितना मैं आज आपको लिखा रहा हूं इस नोट्स फॉर्मेट में, ये नोट्स आप पढ़ लोगे, आप पूरा चैप्टर आपका आसान तरीके से हो जाएगा, बहुत आसान तरीके से। मतलब डेफिनेट सी बात है, आपको क्या करना है, udaan का फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है udaan वाईटी का, तो इसका लिंक आपका दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप वहां पे क्लिक करिए, आप सीधा जाओगे pw के एप्लीकेशन पे या वेबसाइट के ऊपर, आप वहां फ्री में जाके इस udaan, इस बैच में, udaan वाईटी बैच में एनरोल कर सकते हो, यहाँ के नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। बिलीव मी गाइस, जो नोट्स मैं आपको दे रहा हूं आज, ये आपको बहुत काम आने वाले हैं, बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं। तो सिंपल सरल तरीके से चैप्टर को आप समझ भी लोगे, पढ़ भी लोगे और अपने नोट्स को भी याद कर लोगे। मतलब यहां से उठा के आप सीधे सीधे question आंसर्स कर सकते हो अपने स्कूल के अंदर, ठीक है। तो ये आपके लिए एडवांटेज है, मेरे सारे उड़ानियंस के लिए एडवांटेज है। तो मेरे दो उड़ानियंस हैं, नंबर वन वो उड़ानियंस है जो मेरे से बैच में पढ़ते हैं udaan बैच के अंदर, और वो भी उड़ानियंस है जो मेरे से बैच में पढ़ते हैं हमारे udaan यूट्यूब बैच के अंदर, ठीक है प्यारे बच्चों। चले तो मेरे सारे udaan के सुपरस्टार्स, हम लोग बात करेंगे आज इकोनॉमिक सेक्टर्स की, हम लोग बात करेंगे कंपैरिजन ऑफ सेक्टर्स के, हम कैसे सेक्टर्स को कंपेयर करते हैं, ठीक है।
हम लोग यहाँ बात करेंगे बच्चे ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स की, और हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट की जिम्मेदारियों की। गवर्नमेंट की जिम्मेदारियां क्या है, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं। तो यही देखिए आपके क्लास का मॉनिटर आया नहीं था, ये आदमी पार्टी शार्टी कर रहा था, कह रहा था आज मैं चलने वाला हूँ। तो ये क्या है भाई, अच्छा ये इतना नालायक बच्चा है, इतना नालायक आदमी हर बार सर को मैम कर देता है। भाई तेरे को बताता हूँ, रुक जा, अभी रुक जा, बताता हूँ तेरे, अभी तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा भाई डगलस, डगलस का बजाना पड़ेगा गेम। इसको क्या है, मैम बहुत पसंद है, है ना, और गलती से क्या है कि सर की जगह जो है हर बार ये क्या लिखता है, हर बार ये लिखता है इंसान मैम। तो भाई इसको मैम जो है ना बहुत ज्यादा पसंद है, दैट इज द रीजन ये हर बार सर की जगह मैम लिखता है। बताऊंगा, इसका गेम बजाना पड़ेगा मेरे को, ठीक है, <laughs> नहीं तो सर को बोल दूंगा। चल डन, ठीक है। आगे बात करते हैं डगलस भैया से, आगे चलते हैं। आ अरे हमारे अपने प्यारे विधायक जी, यार विधायक जी को आप जानते हैं, कहते हैं आ ब्रो आज तुझे एक नई कहानी सुनाता हूँ, ठीक है। तो आज हम लोग कई सारी किसान कहानी सुनेंगे। आज हम लोग बात करेंगे डॉगेश द फार्मर की, है ना, डॉगेश किसान की आज हम बात करेंगे, डॉगेश बिजनेसमैन की और डॉगेश द डॉक्टर की। तो हुई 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 करके स्टार्ट करते हैं हमारा मस्त वाला सेशन। चलो, तो जब कभी भी हम बात करते हैं बच्चे इकोनॉमिक एक्टिविटीज की, ठीक है, इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब कोई भी ऐसा काम जो आपको पैसे कमा के दे सकता है, that is called as an economic activities. तो Activities In An Economy, ठीक है, बहुत सिंपल है। दो तरीके की एक्टिविटीज अपने पास, पहली कहलाती है इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है, इकोनॉमिक एक्टिविटी, और दूसरी हमारी कहलाती है बच्चों नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। अब देखिए इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है बच्चे, सिंपल शब्द अगर मैं सिंपल भाषा में आपको समझाऊं तो इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा काम, ठीक है, any work that has the capacity, जिसके पास ये कैपेसिटी है, दैट हैज द कैपेसिटी या पोटेंशियल टू जनरेट इनकम, ठीक है, मतलब कोई भी काम करके आप क्या कर सकते हो, अगर पैसे कमा सकते हो तो वो कहलाएगी इकोनॉमिक एक्टिविटी। जैसे मैं पैसे कमाता हूं, कैसे कमा रहा हूं, देखो बहुत सिंपल सी बात है यार, मैं तुम लोग को पढ़ा रहा हूं, नो डाउट यार मैं आपको फ्री में पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आपसे कोई पैसे हम नहीं ले रहे, लेकिन द पॉइंट इज कि कंपनी मेरे को पढ़ाने के लिए पैसे दे रही है। देखो बच्चों का प्यार तो है, वो तो जो चीजें हैं, तो अपने पास ना बहुत सारे पैसे, बहुत सारे पैसे हैं। कैसे? बच्चों का प्यार वो अपने को मिलीनियर बनाता है ना, जो आपके प्यारे प्यारे कॉमेंट्स आते हैं, Kunal sir we love you ऐसे ऐसे करके। तो देखो मैं सही बताऊं, मैं हमेशा कहता हूं जो रियल लेजेंड है ना, जो रियल सुपरस्टार्स हैं वो बच्चे हैं, ठीक है। आपके कोई भी फैकल्टी देखो, आप मैं हमेशा कहता हूं यार आपके हर एक फैकल्टी रिस्पेक्टेड है, चाहे वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट पे हो, एवरीवन इज रिस्पेक्टेड, हर कोई रिस्पेक्टेड है। और हम सब लोग मिलकर के मेहनत करते हैं ताकि आप लोग कुछ बढ़िया कर सकें। लेकिन हमारी मेहनत तब तक अच्छी नहीं है जब तक आप लोग यार एफर्ट नहीं करते। और इसीलिए मैं कहता हूं रियल सुपरस्टार जो रियल क्रेडिट जाता है, जब किसी बच्चे के नंबर पूरे आते हैं, जब बच्चा कहता है sir thank you so much sir, SST में पूरे नंबर आ गए सर, ठीक है, जब कभी भी मेरे को कोई बच्चा ये कहता है तो जिन जिन बच्चों ने इस बात को लेकर के रीच आउट किया है वो बच्चे सब जानते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ यार ऑल द बेस्ट, बहुत अच्छा किया आपने, you are the real superstar. And ये मेरे लिए बिल्कुल सही बात है, ठीक है, बिकॉज आप जब तक मेहनत नहीं करोगे, इंसान दुनिया का best of the best of the best ultra legend teacher भी आपको अगर आके पढ़ा दे तो भी भाई आपकी नैया पार नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि वो पढ़ा देगा, वो समझा देगा, लेकिन end of the day effort करके, एफर्ट करके रिजल्ट निकालना है ना, वो आपके हाथ में है यार। अगर जब तक आप एफर्ट नहीं करोगे आपका रिजल्ट तब तक नहीं आएगा। जब तक आप अपने कंफर्ट जोन को नहीं छोड़ोगे तब तक डेफिनेट सी बात है यार, आप अपने अंदर चेंजेस नहीं देखोगे, आप अपनी परफॉर्मेंस में चेंजेस नहीं देखोगे। तो असली सुपरस्टार तुम हो यार, असली लेजेंड तुम हो, you are the real legend. और जिस दिन तुम इस बात को पहचान गए, बिलीव मी, आप खुद देखना कि आपकी परफॉर्मेंस में कितना इंप्रूवमेंट आता है। जब पढ़ाई करने बैठते हो तो इस बात को मान के चलो कि तुम असली सुपरस्टार हो, और एक सुपरस्टार मेहनत करता है अपनी पोजीशन को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तुम्हें पता है 2000 से 2010 के बीच का जो समय था, ऑस्ट्रेलिया का जो क्रिकेट टीम था ना, उससे पूरे वर्ल्ड की टीम्स हालत खराब होती थी, घबराती थी यार कि ये प्राइम ऑस्ट्रेलिया, ब्रेट ली, इधर एकदम खतरनाक बॉलर्स ग्लेन मैकग्राथ, उधर बैटिंग में गिलक्रिस्ट, हेडन, पॉन्टिंग, ठीक है, डेमियन मार्टिन, एंड्रू साइमंड्स, सब लोग है ना बैंड बजाने वाले खड़े हुए हैं। तो लोगों को डर लगता था यार ऑस्ट्रेलिया से खेलने जा रहा हूं, एक ऑरा था। तो वो सुपरस्टार से ना उन्होंने उस चीज को बना के रखा था। Back to back world cup जीतना, back to back ICC champions trophy जीतना, मतलब चीजों को जीतना, अलग-अलग चीजों को जीतना, है ना, आईसीसी टूर्नामेंट्स को जीतना, सीरीज को जीतना। तो वो जो माहौल था ना उन्होंने बनाया था, कैसे? अपने एफर्ट से, है ना। तो आप जब सुपरस्टार बनते हो तो आप अपना एफर्ट को और डबल करते हो, इस बात को याद रखना गाइस, ठीक है। चले अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अपना एग्जाम्पल दे रहा था कि भाई मेरे पास दो तरीके की दौलत है, बहुत सिंपल सी बात है। सबसे बड़ी दौलत है बच्चों का प्यार जो मिलता रहता है, और उसके बाद जो जीवन चलाने के लिए थोड़े बहुत पैसे मिल जाते हैं, मतलब मेरी सैलरी, तो उससे भाई अपना जीवन चल जाता है, डन। तो कुल मिलाकर के मैं जो काम कर रहा हूं उसके लिए economics की भाषा में मुझे पे किया जा रहा है, ठीक है, मुझे पैसे मिल रहे हैं। तो मेरा जो काम है बेटा वो क्या है, इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर काउंट होता है, ठीक है। अब एक बालक पूछे कमेंट सेक्शन में आके सर कितने पैसे मिल रहे हैं, तो देखो बहुत सिंपल है, अपनी दिहाड़ी यार पचास रुपए दिहाड़ी, अभी तुमको मस्त <laughs> लेक्चर पढ़ाऊंगा पचास रुपए अपने, ठीक है, इतनी दिहाड़ी है, मस्त दिहाड़ी, सॉर्टेड है। तो पचास रुपए मस्त दो समोसा खाऊंगा, एकदम बढ़िया चटनी डाल करके, जीवन में आनंद ही आनंद आ जाएगा। चलिए अब देखो मैं आपसे बात करूं बच्चों, तो मैं कई बार उड़ान वालों बच्चों को अच्छा इसी से डीके समोसा भंडार की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो यही वो चैप्टर है जहां से डीके समोसा भंडार स्टार्ट हुआ था उड़ान बैचेस के अंदर। तो भाई डीके समोसा भंडार इज डॉगेश कुणाल समोसा भंडार। तो डॉगेश कौन है? ये आदमी <laughs> आप जानते हो, तो विधायक है, इससे मिलवाता हूं। तो ये आदमी आपका अभी डॉगेश है, ठीक है, ये आदमी है, ठीक है। तो इसने और मैंने मिलकर के एक मस्त समोसे की दुकान खोली जिसका नाम था डॉगेश कुणाल समोसा भंडार, ठीक है। और हम लोग क्या करें, हम लोग बेच रहे समोसे, कितने रुपए के? दस रुपए का एक समोसा, मस्त एकदम गर्मा गर्म समोसे, एकदम ड्राई फ्रूट ड्राई फ्रूट डाल करके और मस्त टेस्टी वाली हरी और लाल चटनी के साथ।
अब ये समोसे जब मैं बेचूंगा तो डेफिनेट सी बात है क्या होगा, मेरे पास पैसे आएंगे, है ना। और ये जो मेरे पास पैसे आएंगे बच्चे, इससे क्या करेंगे हम लोग, और समोसे बनाएंगे और समोसे बेचेंगे और पैसे आएंगे, तो हमारी भी ग्रोथ होगी, लोग समोसे खाएंगे, उनको भी मजा आएगा। तो कुल मिला के जो हम काम कर रहे हैं उसके हमें पैसे दिए जा रहे हैं, हम फ्री में नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा कोई भी काम जिसके लिए आपको पैसे मिले, क्या मिले आपको, पैसे करने, ठीक है, तो उसको आप कहते हैं बच्चे इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब देखो इसको करने की कोई उम्र नहीं होती। हो सकता है आपने देखा होगा कई सारे बच्चे ना जिनका खुद का यूट्यूब चैनल्स होता है, उनको यूट्यूब पैसे दे रहा है, तो डेफिनेट सी बात है यार वो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा काम जिसको करने पे आपको पैसे मिलते हैं, इनकम जनरेट होता है, वो बच्चे कहलाती है आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब अगर हम बात करें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज की, ठीक है, तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती हैं? Any work that does not generate income, कोई भी ऐसा काम जो आपको पैसे कमा के नहीं देता है कहलाता है आपका नॉन इकोनॉमिक वर्क एक्टिविटी, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैंने आपको क्या बताया कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं जिसके लिए मुझे एक सैलरी पे की जा रही है, तो मेरा काम इकोनॉमिक एक्टिविटी है। हो सकता है कि आपके पापा मम्मी भी आपको घर पे पढ़ाते होंगे, बट आप उनको कोई ट्यूशन की फीस थोड़ी देते हो यार। आपकी मम्मी ने आपको कहा कि चल बेटा तेरे को रिवाइज कराती हूँ, तो भाई मम्मी ने रिवाइज करा दिया, तुमको पढ़ा दिया। जैसे मेरी मम्मी मेरे को स्टार्टिंग में पढ़ाती थी, मतलब हार्ट्स ऑफ टू हर, है ना। और अगर आप देखोगे तो मम्मी, अ, काम भी करती थी एंड मम्मी मेरे को पढ़ाती थी। मम्मी का फिक्स था भाई, मम्मी मेरे को इतनी पिटाई करती थी। इनफैक्ट मेरे को मम्मी ने क्लास ट्वेल्थ में, अ, मैं क्लास ट्वेल्थ में पास हिंदी भी थी, है ना, तो <clears throat> अगर आप देखोगे लिया हुआ था ऐसे करके, तो, अ, क्लास ट्वेल्थ के अंदर ना हिंदी के कुछ ऐसे, अ, अच्छा मम्मी का हिंदी बहुत अच्छी है, मतलब बहुत ही अच्छी मम्मी की हिंदी, तो she is a wonderful person in Hindi. उनसे मतलब पढ़ के मजा आ जाता है, जिस लेवल पे वो पढ़ाते हैं ना भाई, मतलब कविताएं and everything, it's like wow, मतलब आज भी मजा आता है। और मम्मी ने एक चैप्टर था, मेरे को याद नहीं आ रहा कौन सा था, तो, अ, शायद गजल करके का था कोई चैप्टर है, ऐसे कुछ चैप्टर था हिंदी में, तो वो मम्मी ने मेरे को पढ़ाया था, तो मेरे को बड़ा मजा आया। तो the point is, अच्छा, और मम्मी का तब भी अप्रोच यही था कि ये नहीं बच्चा ट्वेल्थ में तो नहीं, नहीं, नहीं भाई, मम्मी ने पढ़ाने के बाद एकदम स्ट्रिक्ट होकर के बैठ गई कि भाई सिंपल सी बात है, पढ़ाई के बाद टेस्ट देना पड़ेगा तुमको, बताना पड़ेगा क्या पढ़ा है तुमने क्या नहीं पढ़ा है। तो लेकिन मम्मी को मैंने उसके लिए कोई पैसे थोड़ी दिए, ऑब्वियस सी बात है, कोई पैसा नहीं पे कर रहा हूँ ना, अपनी मम्मी है यार, ऑब्वियस सी बात है, मेरे को पढ़ा रही है तो उसके लिए कोई पैसे थोड़ी पे कर रहा हूँ मैं, डन। तो अगर आप अभी देखोगे तो जो मम्मी ने काम किया, नो डाउट उन्होंने भी पढ़ाया, नेचर ऑफ वर्क सेम था, लेकिन उनको उस बात के पैसे नहीं मिले, ठीक है। तो उनका जो काम है economics की भाषा में काउंट किया जाएगा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर। तो आप कहोगे सर ये तो बहुत नाइंसाफी है, ये तो भेदभाव हुआ हो रहा है, बट भैया economics it's all about money, investment, कहां पैसा किधर जा रहा है, कैसे जा रहा है, क्या हाल चाल चल रहा है, थे ना। तो जब ये चीजें पैसे से रिलेटेड है तो economics थोड़ा सा बेदर्द तो है, मतलब कहते हैं ना ऐसे बेदर्दिया टाइप का है। तो जो भी पैसे कमा रहा है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी, जो नहीं कमा रहा है that is non economic activity. Done, sorted है। चलिए अब क्या करते हैं कि हमने क्या किया है कि चीजों को ज्यादा बेहतर समझने के लिए इनको कई सारे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है, जिसको आप कह सकते हो Sectors Of Indian Economy. हमने क्या किया, फॉर एग्जांपल हमने कहा यार कि अलग-अलग एक्टिविटीज लोग करते हैं, अब हम कैसे समझे, हम कैसे स्टडी करें, तो हमने क्या किया कि डिवाइड कर दिया इनको तीन अलग-अलग पार्ट्स में, ठीक है। नंबर वन को नाम दिया हमने Primary Sector. प्राइमरी का शब्द का मतलब होता है बहुत ज्यादा बेसिक, ठीक है, Primary Sector जहां से हर एक चीज की शुरुआत होती है। फॉर एग्जांपल तुम आज मैथ्स के अंदर ट्रिग्नोमेट्री करते होगे, लेकिन अगर तुमको नंबर्स ही नहीं आते, है ना, नंबर सिस्टम ही नहीं आता, तो तुम ट्रिग्नोमेट्री कर पाते नहीं कर पाते, तुम्हें एंगल्स का, ज्योमेट्री का नॉलेज ही नहीं होता, तो तुम ट्रिग्नोमेट्री के question कर पाते नहीं कर पाते भाई, है ना। तो ये सब चीजें आपको कब सिखाई गई, ये सब चीजें सिखाई गई आपको छोटे क्लासेस में, प्राइमरी क्लासेस में, आपके one, first, second, third, fourth, fifth, तो वो क्या बेस है। अगर आप कुछ आज कर पा रहे हो तो उसकी बदौलत ही कर पा रहे हो, बिकॉज अगर वहां नहीं सिखाया जाता तो आज सीखना बहुत मुश्किल था, तो वो बेस है। वैसे ये जो सेक्टर है ना, ये हर चीज का बेस है, यानी यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स बनाए जाएंगे वो डेफिनेट सी बात है कई सारी जगहों पे इस्तेमाल किए जाएंगे, यूज किए जाएंगे, और उन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करके आप कुछ नया क्रिएट करोगे, कुछ नया बनाओगे, तो एक तरीके से बेस है, इस वजह से इसको हम प्राइमरी कहते हैं, ठीक है, डन। चलिए दूसरा आता है Secondary Sector. ये वो सेक्टर है जहां सब चीजों को बनाया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक है। तो दूसरे नंबर पे आता है अपना Secondary Sector, तो ये वो सेक्टर है जहां पे चीजों को बनाया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है। और तीसरे नंबर पे वो आता है जो आपको बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिसको आप कहते हो Tertiary Sector. यहां आप सामान नहीं बनाते, यहां किसी प्रकार का सामान नहीं बनाते, बट हम यहाँ पे कई सारी सर्विसेज देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अभी क्या कर रहे हो, फिजिक्स वाला के udaan चैनल पे पढ़ाई कर रहे हो, डन। अब ये क्या है बच्चे, एक तरीके का सर्विस है जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। हम आपको कोई सामान नहीं दे रहे, हम कोई गुड्स नहीं दे रहे, बट हम आपको सर्विस दे रहे हैं, ठीक है। सो, ऐसे आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको दवाई देता है, दवाई डॉक्टर ने नहीं बनाई है, दवाई बनाई है दवाई बनाने वाली कंपनी ने, वो उसका पार्ट अलग हो गया। बट डॉक्टर क्या कर रहा है, आपको सर्विस दे रहा है, आपको ठीक कर रहा है, आपके प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, राइट। अब आपके स्कूल टीचर्स क्या करते हैं बच्चे, वो भी आपको सर्विस देते हैं, आप उनको पैसे देते हो, स्कूल में फीस भरते हो और टीचर्स आपको क्लास में आके पढ़ाते हैं, तो वो भी एक तरीके की आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, है ना। और अगर आप देखोगे कि अब तो ये हमारा एक बड़ा जबरदस्त सेक्टर है, जिसको आप Tertiary Sector कहते हो या सर्विस सेक्टर कहते हो, इसको हम प्राइमरी या एग्रीकल्चर रिलेटेड सेक्टर कहते हैं, और इसको हम कहते हैं Secondary Sector या फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, ठीक है, डन। तो ये हो गई हमारी बातचीत। अच्छा, तो चाय की चुस्कियां लेते रहो यार साथ साथ। मेरे साथ बहुत दुर्घटना हो गई यार, बहुत गंदी वाली। ये तो चाय की चुस्की मैंने ली है ना, बहुत कड़वी थी यार, इसके अंदर मैंने शुगर वुगर कुछ ऐड ही नहीं किया, मैं भूल गया भाई। तो अब जो गया है मेरे गले के अंदर एकदम खतरनाक फील दे रहा है, एकदम कड़वा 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 गंदा वाला, ठीक है।
चलो तो फिलहाल यार हम लोग पैसे कौड़ी की बात करेंगे इधर, ठीक है, मस्त एकदम अपन अपन सेट करेंगे बिजनेस पूरा। तो भाई लोग एकदम बने रहना। देखो यार वीडियो छोड़ के जाओगे तो बहुत पछताओगे, पहले बता रहा हूँ यार। तो वीडियो वीडियो छोड़ के मत जाना, मैं ट्राई करूंगा कम से कम समय के अंदर आपके पूरे टॉपिक को वाइंड अप करने का, ठीक है। सिर्फ बात को सुनो, अगर यहाँ पे नोट्स देखो, नोट्स नहीं भी बनाओगे तो चलेगा, because notes आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हो, सॉर्टेड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको पीडीएफ मिल रहा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ है, कोई रुपया नहीं खर्च करना आपको, है ना। <laughs> आप उस पैसे का मेरे यहाँ से समोसा खरीद लो, मस्त खा लो यार, खाते खाते नोट आप पढ़ लो। बट जो मैं बात आपसे कर रहा हूँ ना, जो भी आपसे बातचीत कर रहा हूँ, प्लीज उसको जरूर ध्यान से देना, ठीक है। तो हम लोग दोस्त की तरह बात करें, दोस्त की तरह डिस्कशन करेंगे, है ना, एक टीचर की तरह नहीं, एक दोस्त की तरह डिस्कशन करेंगे, एक फ्रेंड की तरह, ठीक है। तो एक मस्त फ्रेंड हूं मैं तुम्हारा, सीनियर हूं ऐसा समझ लो, और हम लोग आपस में बैठ करके बातचीत करें, सॉर्टेड। चले तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, Primary Sector की बात करते हैं यहाँ पे। तो देखिए Primary Sector क्या है, तो ये हमारा डोगेश किसान है, ये आदमी काम धंधा छोड़ के ढोलक बजा रहा है यार, पागल हो चुका है ये। <laughs> कह रहा है आज मेरे खेत में बहुत ज्यादा गेहूं हुआ है, आज मैं नाचूंगा, हुई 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 ढम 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 हुई हुई हुई। तो ये आदमी पागल हो चुका है, इसकी बात छोड़ो, हम लोग बात करते हैं क्या काम करता है ये। <laughs> ये डोगेश किसान, ठीक। अब अगर आप देखोगे, जब कभी भी हम किसी भी नेचुरल चीज का इस्तेमाल करके, नेचुरल रिसोर्स का इस्तेमाल करके कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, तो वो काउंट किया जाता है आपका Primary Sector के अंदर। देखिए इसको ऐसे समझते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि जो आपके खेतों के अंदर गेहूं लगाया जाता है, चावल लगाया जाता है, दालें लगाई जाती हैं, ये सब कहां से आ रहा है? ये सब आ तो नेचर से रहा है, प्रकृति से रहा है। तो आप Primary Sector के अंदर क्या कर रहे हो कि जो नेचर यानी आपके आसपास प्रेजेंट चीजें हैं, उन्हीं का इस्तेमाल करके जो है आप कोई ना कोई प्रोडक्ट को बना रहे हो, ठीक है, कोई ना कोई सामान को बना रहे हो। या तो आप उसको एज इट इज यूज कर लोगे या फिर उसमें थोड़े से चेंजेस करके आप यूज कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल जो गेहूं होता है उसके सीड्स होते हैं, है ना, सीड्स आपको कहां मिलेंगे? नेचर में ही मिलेंगे। तो आपने क्या किया, उस सीड्स को लगाया अपने खेत के अंदर, उसको प्रॉपर देखभाल की, फिर वो गेहूं का प्लांट बन गया, गेहूं का पौधा बन गया। फिर जब बहुत सारा गेहूं हो गया तो कलेक्ट करके उसको बेच दिया। आपने गेहूं का आपने आटा नहीं बनाया, एक किसान आटा नहीं बनाएगा गेहूं का, वो सीधा गेहूं उठाएगा, गेहूं को बेच देगा। तो आप क्या कर रहे हो कि नेचर से कोई सामान मिल रहा है, प्रकृति से कोई सामान मिल रहा है, उसको उठा के आप एज इट इज यूटिलाइज कर ले रहे हो, ठीक है। इसको हम कहते हैं Primary Sector. डन। इसके अलावा कई बार आपने देखा होगा कि लोग जो है ना गाय भैंस पाल लेते हैं, मो ऐसा करके, ठीक है। तो कई बार हमने देखा होगा कि लोग गाय भैंस पाल लेते हैं। अब जो हमारी गाय माता होती है वो क्या देती है हमको? दूध देती है। भैंस जी क्या देती है? दूध देती है, राइट। इस दूध से क्या बनता है? दही बनता है, मक्खन बनता है, क्रीम बनता है, घी बनता है। ये सब क्या है बच्चे? ये सब नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं, है ना। आप ऐसा नहीं करें कि कोई केमिकल डाल लो तब घी बन रहा है, नहीं, सिंपल सी बात है, सब नेचुरल तरीके से बनाया जा रहा है। तो अगर आप देखोगे ये चीज हमें कहां से मिल रही है, चीज हमें नेचर से मिल रही है, प्रकृति से मिल रही है। तो ये क्या है बच्चे, एक प्राइमरी प्रोडक्ट है। अब फॉर एग्जांपल अगर आपको आइसक्रीम बनानी हो तो आइसक्रीम बनाने के लिए भी आपको क्या चाहिए होगा? दूध चाहिए होगा। दूध कहां से आ रहा है यार? दूध आ रहा है आपके नेचर से ही। हमारी गाय माता दे रही है, भैंस जी दे रही है। ऑब्वियस सी बात है कैमल के दूध की तो आइसक्रीम खाओगे नहीं तुम, तो जो मेजर सोर्स ऑफ मिल्क है या तो काउज है या तो बफलोज है, है ना। देखो कैमल का दूध भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हम लोग नॉर्मल नहीं खाते ना कैमल वैमल का दूध। इंडिया के अंदर आपको कैमल का दूध <laughs> नहीं मिलेगा जल्दी, ठीक है, because अपन बहुत खुश है हमारी गाय माता और भैंस जी के दूध से, we are very very happy, तो हम लोग उन्हीं के मिल्क का इस्तेमाल करते हैं। डन। तो अगर आप देखोगे फार्मिंग हो गया, फॉरेस्ट्री हो गया, फिशिंग हो गया, आप देखेंगे मछली पकड़ना, तो मछली कहाँ मिलती है? मछली आपको नदियों में मिलती है, तालाब में मिलती है, समुद्र में मिलती है। एज इट इज आप मछली उठाकर क्या कर रहे हो, उसको बेच दे रहे हो, that that's all. तो आपको कोई भी चीज जो प्रकृति से मिल रही है, एनवायरमेंट से मिल रही है, आप उसका एज इट इज इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको एज इट इज बेच दे रहे हैं, एंड दैट इज वाई इसको हम क्या कहते हैं, Primary Sector कहते हैं। ठीक है, डन। तो अच्छा, इसके अलावा अगर आप देखोगे माइनिंग एक्टिविटी हो गई। माइनिंग एक्टिविटी में क्या होता है कि आपके धरती में बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट है ना, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, लाइमस्टोन हो गया, कॉपर हो गया, बॉक्साइट हो गया, तो ऐसे बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट है। तो हम लोग क्या करते हैं, इन मिनरल्स को मशीनों की मदद से निकाल लेते हैं धरती के अंदर से। अब देखिए, क्योंकि धरती के अंदर से निकाले गए, नेचर से मिले, तो इस वजह से इसको हम किसमें काउंट कर रहे हैं, हमारे प्राइमरी एक्टिविटी में। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इसको हम लोग कई बार क्या कहते हैं, इसको हम लोग कई बार कहते हैं एग्रीकल्चर और रिलेटेड सेक्टर। ठीक है, बिकॉज जो मैक्सिमम प्रोडक्ट्स हैं वो कहां से ऑब्टेन किए जा रहे हैं, ऑब्टेन किए जा रहे हैं आपके नेचर यानी प्रकृति से। आइए अब मैं अगर आपसे बात करूं, ये है हमारा डॉगेश बिजनेसमैन। तो ये बड़ा खतरनाक काला आदमी, काला आदमी मतलब काला सूट पहन करके, काला चश्मा लगा कर डांस कर रहा है, मैनू काला चश्मा है ना, मैनू काला चश्मा, ऐसा करके मस्त डांस कर रहा है, मस्त काले कैसे पैसे कमा रहा है, यानी काला धन है इस आदमी के पास। मोदी को बताऊंगा, पक्की बात है, इस आदमी के पास काला धन है, है ना, एकदम रेबैन शेबैन का चश्मा पहन के बैठा हुआ है, एकदम मस्त डॉगेश द बिजनेसमैन बन करके। ठीक है, हालांकि आइए बात करते हैं डॉगेश द बिजनेसमैन की कहानी की। देखिए क्या है, बहुत सिंपल है। अगर हम अगले सेक्टर की बात करें तो अगला सेक्टर कहलाता है आपका Secondary Sector. देखिए Secondary Sector का काम क्या है, बहुत सिंपल। Secondary Sector क्या करेगा कि किसी भी नेचुरल प्रोडक्ट के फॉर्म को चेंज करेगा, उसको चेंज करके उसको और ज्यादा यूजेबल बना देगा। अब इसको ऐसे समझते हैं, मान लीजिए आप सारे बच्चे बिस्किट खाते हैं, बिस्किट खाते हैं, मेरे पास बिस्किट है नहीं। अच्छा, बिस्किट ना बड़ा फील नहीं देता, बिस्कुट बहुत बढ़िया फील देता है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग खाते हैं बिस्किट या बिस्कुट खाते हैं, सॉर्टेड है। तब आप सोचोगे सर ये बिस्किट बनता कैसे, मतलब बच्चे बिस्किट कैसे बनता है, आटे से बनता है, मैदे से बनता है, है कि नहीं भाई? मैदा कहां से आता है, ये आता है गेहूं से। तो हमने क्या किया कि पहले किसान से गेहूं खरीदा बढ़िया, और किसी फार्मर से जिसके पास गाय भैंस है उससे मक्खन वक्खन खरीदा, और कुछ चीनी वीनी खरीदी, वो भी कहां से आएगी, के, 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 किसा, किसान के खेत से ही आएगी। तो ये सारी चीजों को लेकर के कंबाइन करके हमने क्या बना दिया, बिस्किट। तो हमारे पास क्या है, हमारे पास आए कच्चा सामान, हमारे पास रॉ मटेरियल आए, और रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके हमने क्या किया, उसको एक नया रंग रूप दे दिया, उसको एक नया फॉर्म दे दिया, और उसके बाद हमने एक नया प्रोडक्ट उससे बनाया जिसको कहलाते हैं बिस्किट, और फिर वो बिस्किट को हमने मार्केट में जाके बेच दिया। तो जब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर या Secondary Sector की बात की जाती है तो यहां पे हम क्या करते हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स को किसी और फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, और क्योंकि इसको किसी फॉर्म में कन्वर्ट किया जा रहा है तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है बच्चे, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। यानी आप किसी चीज को बना रहे हो, क्रिएट कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है।
नेचुरल एज इट इज नहीं यूज कर रहे हो, बट उसके फॉर्म में बदलाव कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल जो शर्ट मैंने पहनी हुई है, ठीक है, ये वाली जो शर्ट है किससे बनी होगी? कॉटन से। अब कॉटन कहां से आता है? कॉटन तो खेत में मिलता है। तो मैं क्या करूंगा, जो जिस भी फैक्ट्री ने शर्ट बनाई होगी, फिजिक्स वाला टी शर्ट बनाई होगी, तो उसने क्या किया होगा, पहले कॉटन खरीदा होगा। कॉटन खरीदने के बाद उसको धागे में कन्वर्ट किया, धागे में कन्वर्ट करने के बाद उसका एक कपड़ा बनाया, उस कपड़े से इस टी शर्ट को डिजाइन किया गया। यानी आप कह सकते हो कि कॉटन जो ओरिजिनल एक छोटा सा फाइबर टाइप का था, है ना, ऐसा रेशा रेशा टाइप का था, उसको भी कन्वर्ट कर दिया गया है किसमें, एक कपड़े में, एक टी शर्ट में। तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यही करता है कि नेचुरल प्रोडक्ट्स का जो फॉर्म है उसको चेंज करके कुछ नया क्रिएट करता है, कुछ नया बनाता है, ठीक है। इसको हम कहते हैं बच्चे, इसी वजह से इसको हम इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से भी जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉटन फाइबर का इस्तेमाल हम करके क्या बना रहे हैं बच्चे, धागा बना रहे हैं, उस धागे से कपड़ा बना रहे हैं, कपड़े से हम लोग टी शर्ट वी शर्ट बना रहे हैं। अच्छा, गन्ने का इस्तेमाल आप करके क्या बना सकते हैं, गन्ने का रॉ मटेरियल यूज करके हम शुगर बना सकते हैं, उससे गुड़ बना सकते हैं, है ना। बहुत सिंपल है। तो मार्केट के अंदर जो आप चीनी डालते हो ना, चीनी का पाउडर डालते हो, तो चीनी कहां से बनती है? चीनी बनती है गन्ने के जूस से, ठीक है। गन्ना कहां से आता है? गन्ना आता है आपका खेतों से। तो खेतों में गन्ना काट करके शुगर मिल में भेजा जाता है, शुगर मिल में इस गन्ने का जूस निकाला जाता है और फिर उससे कई सारी चीजें बनाई जाती है, गुड़ बनाया जाता है, खांडसारी बनाई जाती है, ठीक है, आपकी चीनी बनाई जाती है। तो यहाँ पे जो इंडस्ट्री है वो क्या कर रही है, आपका जो फैक्ट्री है वो क्या कर रही है, किसी भी नेचुरल प्रोडक्ट के फॉर्म को कन्वर्ट कर दे रही है, चेंज कर दे रही है। एज अ रिजल्ट आप क्या देख पा रहे हो कि एक नया प्रोडक्ट आपके सामने आ रहा है। इस वजह से इसको हम कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर या फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर। डन। चलिए अब मैं आगे आगे आपसे बात करूं तो बच्चे ये वो सेक्टर है, यानी Tertiary Sector वो सेक्टर है जो आपके प्राइमरी और Secondary Sector को और डेवलप होने में काफी ज्यादा मदद करता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे जितनी भी एक्टिविटीज की जा रही हैं वो खुद से कोई सामान प्रोड्यूस नहीं करती, वो खुद से कोई भी सामान प्रोड्यूस नहीं करती, लेकिन बाकी जो दोनों सेक्टर्स हैं प्राइमरी और सेकेंडरी, इनको सामान बनाने में, प्रोड्यूस करने में मदद जरूर करती हैं। देखिए अब इसको ऐसे समझते हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि मैं आ, मेरा एक दोस्त है, उसका नाम है डोगेश किसान, आप जानते हो उस आदमी को। अब डोगेश किसान ने क्या हुआ कि डोगेश बिजनेसमैन के साथ हाथ मिला लिया। डोगेश बिजनेसमैन की चीनी की फैक्ट्री, किसकी फैक्ट्री बेटा? चीनी की फैक्ट्री। अब डोगेश किसान जो है वो अपने खेत में गन्ना उगा रहा है, कह रहा है गन्ना खाऊंगा, ए गन्ना, ए गन्ना उगाऊंगा, हुई हुई हुई। तो ये क्या कह रहा है, ए टम्मा टम्मा गन्ना उगाऊंगा। तो बहुत सिंपल सी बात है। तो डॉगेश किसान जो है इसने एक तो वो भी देख लिया कार्टून कौन सा आता है ऑगी, उसमें बड़ा इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है ना, गन्ना चूस के ऐसे करके कुछ बोलता है वो, तो बड़ा मस्त मस्त कैरेक्टर है, अरे मेरी डॉक्टर टिके कर दिया अरे, ठीक है। <laughs> तो अगर आप देखोगे तो हमारा डॉगेश किसान जो है उससे बड़ा इंस्पायर्ड हो गया। तो डॉगेश बिजनेसमैन से कहता है कि हाँ मैं गन्ना उगाऊंगा, अरे है ना। चलो तो अभी क्या हो रहा है कि इन दोनों के इन दोनों ने आपस में हाथ मिला लिया। अब हमारा डॉगेश किसान क्या कर रहा है, अपने खेत में गन्ना उगा रहा है, और वो खन्ना गन्ना खरीद कौन रहा है, वो गन्ना खरीद रहा है हमारा डॉगेश द बिजनेसमैन, ठीक, डन, बिकॉज उसकी फैक्ट्री है गन्ने की, उसकी चीनी की मिल है।
अब देखिए खेत से फैक्ट्री तक गन्ना ले जाने के लिए क्या चाहिए? आपको चाहिए एक बढ़िया गाड़ी, है ना, बढ़िया गाड़ी चाहिए, गाड़ी जिसमें लाद करके आप गन्ना ले जाओगे फैक्ट्री तक। तो अब आता है हमारा डॉगेश द ट्रक ड्राइवर। हुई हुई हुई, अब तुम सोचोगे आदमी क्या है भाई, इतने रोल कर रहा है। आ ऐसा ही है, ऐसा मल्टीटास्किंग इंसान है, कभी प्लम्बर, कभी डॉक्टर, कभी ट्रक ड्राइवर, बाकी तुम बढ़िया समझ सकते हो। आगे बात करते हैं, चलिए। तो बहुत सिंपल है यार यहाँ पे। तो अभी डॉगेश किसान ने डॉगेश बिजनेसमैन के साथ हाथ मिला लिया, लेकिन गन्ने को फैक्ट्री तक पहुंचाने के लिए क्या जरूरी है? एक बढ़िया गाड़ी जरूरी है। तो अभी डॉगेश द ट्रक ड्राइवर आता है, वो कहता है कि भैया एक काम करो, गन्ना मेरी ट्रक में लोड कर दो और मैं जो है फैक्ट्री तक ले जाऊंगा। तो ठीक है, अब गन्ना लोड हो गया, अब कहां पहुंचा? फैक्ट्री तक पहुंचा। अब फैक्ट्री में जब गन्ने से चीनी बना ली गई, जब गन्ने के जूस से चीनी बन गई, तो चीनी को मार्केट में पहुंचाना भी जरूरी है, अदरवाइज चीनी बेकार है, है ना। तो ये डॉगेश ट्रक ड्राइवर कहता है हुई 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 मैं ही मार्केट ले जाऊंगा। तो अब क्या होता है, जितनी भी चीनी बनाई गई है इसके ट्रक में लोड की जाती है और ये पहुंच जाता है आदमी मार्केट। ठीक है, तो अभी आप देखोगे तो ये जो ट्रक ड्राइवर है हमारा, इसने क्या किया, पहली बात नंबर वन, इसने खेत को कनेक्ट किया किससे? फैक्ट्री से, और फैक्ट्री को कनेक्ट किया मार्केट से। कैसे? अपने ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज द्वारा। ठीक है, तो यहां पे अगर आप देखोगे ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो खेत में गन्ना खराब हो जाएगा और चीनी जो मिल में बनाई जा रही है वो मार्केट तक पहुंच नहीं पाएगी, तो बिकेगी नहीं। तो यानी अगर आप दोनों सेक्टर्स की बात करें, पहले केस में जहां गन्ना खेत में उगाया जा रहा है प्राइमरी, और जहां दूसरे केस में फैक्ट्री में चीनी बनाई जा रही है सेकेंडरी, अगर आप दोनों केसेस की बात करो तो इन दोनों को सपोर्ट करने वाला कौन है? हमारा टर्शरी यानी ट्रक ड्राइवर जो था, है ना। बिकॉज अगर ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करता तो ना तो चीनी बन पाती और ना ही चीनी मार्केट में पहुंच पाती। तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि जो Tertiary Sector है उसने क्या किया, बाकी दोनों सेक्टर्स को यहाँ पे सपोर्ट किया। ये खुद कोई सामान नहीं बना रहा है लेकिन बाकी दोनों को सपोर्ट कर रहा है। कैसे? कोई ना कोई सर्विस प्रोवाइड करके, राइट बच्चों। तो यही होता है हमारा Tertiary Sector यानी सर्विस सेक्टर। ठीक है, इसको हम कई बार सर्विस सेक्टर भी कहते हैं बिकॉज यहाँ पे क्या हो रहा है, सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है। जैसे हमारा डॉगेश द डॉक्टर, आप समझ सकते हैं इसको, ये पता नहीं किसको फोन मिला रहा है, किस आदमी का ट्रीटमेंट कर रहा है, ये तो यही बता सकता है। ठीक है, <laughs> हॉस्पिटल के सामने खड़े होके एम्बुलेंस के आगे मतलब ये फोन मिला रहा आदमी, ये है डॉगेश द डॉक्टर। तो डॉगेश द डॉक्टर के पास ये बीमार आदमी आया है अपना इलाज कराने, तो डॉगेश द डॉक्टर क्या करेगा, इसको इसका इलाज करेगा, इसका ट्रीटमेंट करेगा, इसको सर्विस प्रोवाइड करेगा, राइट बच्चों। तो ऐसे अगर आप देखेंगे टीचिंग हो गया, डॉक्टर हो गया, लॉयर्स हो गए, बैंकिंग सिस्टम हो गया, इंश्योरेंस सेक्टर हो गया, ये सारे सेक्टर्स किसके अंदर काउंट होते हैं बेटा? आपके Tertiary Sectors के अंदर। यानी ये क्या करते हैं, हमको सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ना। Example teacher, doctor, washerman, barber, plumber, cobbler, ठीक है, लॉयर, कॉल सेंटर में काम करने वाले लोग, सॉफ्टवेयर कंपनीज, ये सब क्या करते हैं, हमको किसी ना किसी प्रकार की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। रन बच्चों, चलिए ओके, अब आगे बात करेंगे तो यहां तक कहानी क्लियर है भाई, यहां तक कहानी क्लियर है कि हमने तीन सेक्टर्स की बात कर ली। प्राइमरी यानी जो एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाता है, सेकेंडरी जो किसी रॉ प्रोडक्ट को किसी बढ़िया फॉर्म में कन्वर्ट करता है, कुछ नया प्रोड्यूस करता है उससे, और टर्शरी जो कि सर्विस प्रोवाइड करता है। तो ये तीन मेजर सेक्टर्स हैं हमारे economy के। चलिए अब दोस्तों आगे बात करते हैं।
अब सवाल उठता है कि सर आ, हम इन सेक्टर्स को कंपेयर कैसे करें? देखो बहुत जरूरी है, कंपैरिजन करना जरूरी है, नहीं तो आपको क्या पता चलेगा कि कौन सा सेक्टर कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, कौन सा सेक्टर कितना बेनिफिशियल, आपको कैसे पता चलेगा? तो हम लोग क्या करते हैं, इन सेक्टर्स को कंपेयर करते हैं। कैसे कंपेयर करते हैं? देखो बहुत सिंपल, हम लोग क्या करते हैं, जो फाइनल गुड्स ऑफ, जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का वैल्यू है हर सेक्टर में प्रोड्यूस किया गया है किसी पर्टिकुलर ईयर के अंदर, है ना, उसको हम लोग ऐड कर देते हैं और वही हमें टोटल प्रोडक्शन निकाल के देता है। इसको ऐसे समझते हैं। देखिए फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या होते हैं, पहले इसको समझते हैं। देखिए मान लीजिए मुझे एक बिस्किट बनाना है, डॉगेश, डॉगेश क्रीम बिस्किट, ठीक, इसका नाम है डीसी बिस्किट, डीसी का फैन है भाई, तो डॉगेश क्रीम बिस्किट कह लीजिए, मैं तो इसको बिस्कुट ही लिखूंगा, ठीक है। अपन बिस्किट लिखेंगे तो मजा नहीं आएगा, चलो इसको लिखते हैं बिस्कुट, ठीक है। तो डॉगेश क्रीम बिस्कुट। अच्छा, इसको बनाने के लिए क्या जरूरी है? डॉगेश क्रीम बिस्कुट, ठीक। तो डॉगेश क्रीम बिस्कुट, इसका टैगलाइन है जो खाए हुई हुई बोल के जाए, ठीक है। तो इसका टैगलाइन लिख लेते हैं, इसका टैगलाइन बहुत सिंपल है, लाओ यहीं लिख लेता हूं यहाँ पे। तो इसका टैगलाइन क्या है? इसका टैगलाइन बहुत सिंपल है, जैसे हर एक ब्रांड का अपना टैगलाइन होता है ना, तो इसका टैगलाइन है कि जो खाए जो खाए हुई हुई बोल के जाए, ठीक है, कि जो खाए हुई हुई बोल के जाए, जो खाए हुई हुई बोल के जाए। डन। तो हमारे बिस्किट का टैगलाइन है और हमारा कौन सा बिस्किट है? हमारा बिस्किट है, इसका नाम है डॉगेश क्रीम बिस्किट, ठीक है, डन। अच्छा, अब क्या है कि आपको डॉगेश क्रीम बिस्कुट बनाने के लिए क्या चाहिए? पहले तो मुझे चाहिए गेहूं, मुझे चाहिए वीट, है ना, बिकॉज गेहूं से क्या बनेगा? मैदा बनेगा, ऑयल बनेगा, मतलब मैदा बनेगा, डेफिनेट सी बात है ना। इसके बाद मुझे चाहिए ऑयल चाहिए या बटर चाहिए, डिपेंडिंग अपॉन, है ना। मुझे क्या चाहिए यहाँ पे? ऑयल चाहिए या फिर बटर चाहिए, है ना, तेल चाहिए, बटर चाहिए। हम लोग भैया बटर में बनाएंगे, मस्त, वैसे दोनों की जरूरत पड़ेगी। हम लोग यहाँ बटर में बनाएंगे, बटर के साथ साथ मुझे क्या चाहिए? चीनी चाहिए। क्या चाहिए बच्चों? शुगर चाहिए। बटर के साथ साथ क्या चाहिए? शुगर चाहिए, ठीक है, डन। तो वीट प्लस बटर, अच्छा इसको थोड़ा और सिंपल कर लेते हैं, ठीक है। वीट प्लस फ्लोर मतलब आटा, ठीक है, प्लस आपका बटर प्लस शुगर प्लस जो भी फ्लेवर्स इसमें ऐड करना हो क्रीम बिस्किट में, है ना, वो सारी चीजें, डन। और फाइनली जो है ये हमको क्या देगा? हमारा बिस्किट या बिस्कुट, ठीक है, डन। चले अब अगर आप देखोगे तो वीट क्या है? ये हमारा रॉ मटेरियल है, यानी हमारा कच्चा सामान है, ठीक है।
ये हमारा कच्चा सामान है, रॉ मटेरियल है। अगर मैं बात करूं फ्लावर, फ्लावर मतलब आटा होता है, बटर आपका मक्खन, शुगर, फ्लेवर्स, है ना, इन सब की बात करूं तो बेटा ये आपके इंटरमीडिएट गुड्स हैं, यानी वो गुड्स जिनको आप किसी चीज को बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है, जिसको आप किसी चीज को बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं। और फाइनल जो बन के तैयार हुआ है ये है हमारा फिनिश गुड्स या फाइनल प्रोडक्ट, फाइनल या फिर आप कह सकते हैं फिनिश्ड प्रोडक्ट, ठीक है, फिनिश्ड प्रोडक्ट या फिर गुड्स, ठीक है। चलो डन। तो फिनिश गुड, तो हमने क्या देखा है बेटा यहाँ पे नंबर वन कि जो वीट यानी गेहूं है वो क्या है हमारा, ये हमारा कच्चा सामान है, हमारा रॉ मटेरियल है, ठीक है। जो हमने आटा इस्तेमाल किया, अब आपने क्या किया, गेहूं को पहले तो आटे में कन्वर्ट किया, तो आटा, चीनी, मक्खन, फ्लेवर, ये सब क्या है बेटा, ये सब इंटरमीडिएट गुड्स है। इंटरमीडिएट गुड्स यानी वो सामान जिसको आप किसी प्रोडक्ट को बनाने में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अच्छा, और फाइनली अगर आप बात करें तो ये हमारा बिस्कुट है। बिस्कुट हमारा क्या है, फाइनल प्रोडक्ट जिसको आप सेल आउट करते हैं। अब मान लीजिए एक बिस्किट का जो पैकेट है ये करीब सेल हो रहा है, मान चलते हैं हम लोग यहाँ पे पंद्रह रुपए का, ठीक है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं बच्चों, एक बिस्किट का जो पैकेट है मान लीजिए ये पंद्रह रुपए का सेल हो रहा है, तो ये जो आपका पंद्रह रुपए का वैल्यू है ना, this will include, this will include the value of raw material, this will include the value of raw material plus intermediate goods. Done. चलिए, तो बहुत सारे बच्चों को लगता है कि अगर किसी प्रोडक्ट का फाइनल दाम निकालना है, फाइनल प्राइस निकालना है, तो शायद हम सबको ऐड करेंगे। नहीं, देखिए किसी भी प्रोडक्ट का जो फाइनल दाम होता है, जैसे इस बिस्कुट के पैकेट का फाइनल दाम कितना है, पंद्रह रुपए, डॉगेश क्रीम बिस्कुट है ना, जो खाए हुई हुई बोल के जाए। तो अगर आप देखोगे इस बिस्कुट का जो फाइनल दाम कितना है, पंद्रह रुपए, तो ये जो पंद्रह रुपए का प्राइस है ना, उसमें हमने सब कुछ इंक्लूड कर लिया है, इसका दाम भी इंक्लूड कर लिया है, इसका दाम भी इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। और साथ ही साथ बच्चे जो भी टैक्सेस लगते हैं, जो भी प्रॉफिट है, ये सारा कुछ हमने कंप्लीट मिक्स करके जो है दाम रखा है इसका पंद्रह रुपए, ठीक है, सब कुछ। तो आपने कभी देखा होगा बिस्किट के पैकेट पे पीछे एमआरपी लिखा होता है ना, मैक्सिमम रिटेल प्राइस कभी लिखा होता है, और नीचे लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदिए, एमआरपी मतलब उस सामान का जो मैक्सिमम रिटेल दाम है, रिटेल मतलब किसी चीज को जब आप खुले में बेचते हो, फुटकर में बेचते हो, ठीक है। होलसेल का मतलब जब किसी चीज को आप बहुत बल्क में बेचते हो, तो रिटेल मतलब जब आप सिंगल सिंगल सामान बेचते हो, that is retail. तो रिटेल में जब सिंगल बेचा जाएगा तो कितने रुपए का बेचा जाएगा, उसका दाम लिखा होता है, उसमें लिखा होता है, उसके अंदर सारे टैक्सेस वैक्सेस सब हैं। तो बच्चे ये आपके फाइनल प्रोडक्ट का दाम है, ठीक है, डन, सिंपल। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बिस्कुट का जो दाम आया हमारा पंद्रह रुपए है, तो जो पंद्रह रुपए है इसमें सबका कॉस्ट इंक्लूडेड है, ठीक है। इसके कच्चे रॉ मटेरियल का जो ये सामान इस्तेमाल किया गया, इंटरमीडिएट गुड्स, इन सबका दाम इंक्लूडेड है इस पंद्रह रुपए में। तो हम जब कभी भी जब प्रोडक्शन निकालने की बात करेंगे कि हमारे इस फैक्ट्री ने कितना प्रोड्यूस किया, तो हमेशा जो है ना बेटा इसका दाम ऐड किया जाएगा, ठीक है। हम लोग किसका दाम ऐड करेंगे, सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट्स का, सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट्स, ठीक है। जब कभी भी कंपैरिजन किया जाता है किसी भी सेक्टर का, तो हम कभी भी जो इंटरमीडिएट सामान होता है ना उसका वैल्यू नहीं ऐड करते, हम सीधे उसका वैल्यू ऐड करते हैं जो फाइनली उस सेक्टर ने प्रोड्यूस किया। अब फॉर एग्जाम्पल जहां से गेहूं आया होगा, गेहूं किसका पार्ट है? Primary Sector का। तो जिस किसान ने गेहूं बेचा, जैसे हमारा डोगेश किसान, तो उसने कितना गेहूं बेचा, तो जो जितना अमाउंट ऑफ गेहूं उसने बेचा होगा, let's say उसने 100 किलो गेहूं बेचा, तो जो 100 किलो गेहूं का वैल्यू है, है ना, जो भी प्राइस है वो ऐड किया जाएगा Primary Sector में। डन, सॉर्टेड है। हम आटे का प्राइस उसमें नहीं ऐड करेंगे because उसका प्रोडक्ट गेहूं था, ठीक है, डन है। Secondary Sector का प्रोडक्ट क्या है? Secondary Sector ने क्या प्रोडक्ट बनाया है? बिस्किट। तो Secondary Sector का प्रोडक्ट क्या है? बिस्किट। तो जो बिस्किट का फाइनल दाम होगा वही हम इसके प्रोडक्शन में ऐड करेंगे। डन, सॉर्टेड है। चलिए, तो हम हमेशा याद रखते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, जो value of final goods and services है, तो ये हमारा क्या है? ये हमारा फाइनल गुड है। अब इसके बाद कुछ नहीं, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट है। तो हमेशा हम लोग क्या करते हैं, किसी भी सेक्टर का जो फाइनल प्रोडक्ट होता है सिर्फ उसी का वैल्यू ऐड करते हैं, ठीक है। ये आसपास इधर उधर की चीजों का वैल्यू नहीं ऐड करते, because जो फाइनल प्रोडक्ट का वैल्यू होता है उसमें सब कुछ इंक्लूडेड होता है। जैसे अगर मैं बिस्किट का एग्जांपल लूं तो इस बिस्किट के प्राइस में हर एक चीज का दाम इंक्लूडेड है, आपके रॉ मटेरियल का भी इंक्लूडेड है, आपके इंटरमीडिएट गुड्स का भी इंक्लूडेड है, तो सब कुछ इसी के अंदर है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, बार बार इसको नहीं ऐड करेंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि अगर इसका प्रोडक्शन निकालना हो तो इसको भी ऐड करें, इसको भी ऐड करें, इसको भी ऐड करें, नहीं, वो गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप एक ही चीज का दाम बार बार ऐड कर रहे हो, तो वो नहीं करना अपने को। अपने को सिर्फ फाइनल गुड्स का ही दाम उठाना है, ठीक है। समझ में आया भाई डॉगेश क्रीम बिस्कुट? तो हमने क्या किया कि जितना भी रॉ मटेरियल में पैसा लगा, जितना भी इंटरमीडिएट गुड्स में पैसा लगा, इन सबको मिला करके बिस्किट का एक कॉमन दाम रख दिया, that was पंद्रह रुपए। तो ये पंद्रह रुपए में हर एक चीज आ रही है, इसका भी वैल्यू आ रहा है, इसका भी वैल्यू आ रहा है, जो टैक्सेस हैं वो भी आ रहे हैं, सब कुछ मिला करके इसका एक प्रॉपर दाम है। तो ये है आपका फाइनल गुड और ये है आपका फाइनल दाम। तो हम लोग जब कभी भी कंपेयर करने जाएंगे तो हम इस दाम को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए, और this gives us एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट जिसको आप GDP कहते हो। हालांकि देखो, मैं आपको बताता हूं, GDP जितना आसान आपको दिखता है इतना आसान है नहीं। एनसीईआरटी ने एक सिंपल फंडा बता दिया है बच्चों को कि हर एक सेक्टर में जितना सामान प्रोड्यूस किया जा रहा है उसके वैल्यू को ऐड कर दो, आपको GDP मिल जाएगा। हालांकि GDP ऐसे नहीं निकाला जाता, ठीक है। मैं एकदम क्लियर बता रहा हूं, जो बच्चे एकदम कोर economics पढ़ते हैं, ठीक है, आईसीएसई वालों को कोर economics पढ़ाया जाता है, है ना, आपके सीबीएसई में <laughs> अनफॉर्चुनेटली कोर economics नहीं है। तो अगर मैं देखूं तो economics का मतलब आप समझ जाओ केजी है जो अपन पढ़ रहे हैं। Economics सच में बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है यार। इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो जो GDP को कैलकुलेट करने का सही तरीका है ना वो अलग है। GDP कई तरीके से निकाली जाती है, रियल GDP होती है, नॉमिनल GDP होती है, ठीक है, मार्केट प्राइस पे GDP निकलती है। तो GDP को निकालने के ना कई तरीके हैं, कई फॉर्मूले हैं। एक कॉमन फॉर्मूला जो GDP निकालने का फॉलो किया जाता है वो है कंजम्पशन प्लस आपका इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट ने कितना स्पेंड किया प्लस आपके एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग GDP निकालते हैं। हालांकि वो फॉर्मूला आपको class 10th में नहीं पढ़ना है तो हम उसको डिस्कशन नहीं करेंगे because आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो बच्चों के अंदर बहुत सारे कंफ्यूजन, इनफैक्ट कल ही एक बच्चे ने मेरे से पूछा, बड़ा अच्छा question था उस बच्चे का कि मैं उस question को ही बताता हूं, आपके सामने डिस्कस करता हूं, फिर हम GDP को कैलकुलेट करेंगे आप, ठीक है। देखिए GDP कह रहा है कि GDP stands for gross domestic product, ठीक है। इससे हम पता लगाते हैं कि किसी देश का economy कितना स्ट्रांग है, कितना वीक है। जिन देशों में आप देखोगे कि GDP का ग्रोथ अच्छा है, वो इस बात का इंडिकेटर है कि वहां की economy प्रोग्रेस कर रही है, ठीक है, वहां की economy में चीजें बढ़ रही हैं, तभी वहां का GDP रेट भी ग्रो कर रहा है, ठीक है। अच्छा, एक बच्चे का question आया मेरे पास, मैं आपको question डिस्कस करता हूं क्या था। बच्चे ने बड़ा प्यारा question पूछा कि सर हमारे पास दो लोग हैं, एक वो इंसान है जो टमाटर उगाता है अपने खेत में और दूसरा वो फैक्ट्री का मालिक है जो उससे अपना केचप बनाता है, ठीक है, डन। तो उस बच्चे ने ये पूछा कि सर जब हम GDP, एनसीईआरटी ये कह रही है कि जो केचप है उसके अंदर टमाटर का भी दाम इंक्लूडेड है, जो कि बिल्कुल सही बात है, एनसीईआरटी यही कह रही है कि आपका जो टमाटर है वो रॉ मटेरियल है और जो केचप का दाम डिसाइड होगा उसमें सारा रॉ मटेरियल वगैरह सब इंक्लूडेड होगा, तो ketchup is the final product. तो बच्चे का question ये था कि सर आप ये बताओ मेरे को कि GDP के अंदर हम ऐड क्या करेंगे, फिर सिर्फ केचप ऐड करेंगे या टमाटर ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये question बड़ा इंटरेस्टिंग लगा मेरे को, बढ़िया लगा, तो मैंने सोचा आज बच्चों के साथ डिस्कस करूं। अनफॉर्चुनेटली चैप्टर भी वही चल रहा है। तो बालक का बच्चा ये इस बात में कंफ्यूज था कि सर एनसीईआरटी कह रही है कि टमाटर का दाम तो ऑलरेडी इंक्लूडेड है केचप में, तो क्या हम GDP निकालने जाएंगे तो टमाटर का प्राइस को इंक्लूड करेंगे? एक जेन्युइन question है बच्चे का, बहुत जेन्युइन question. आइए इसको समझते हैं कैसे। देखो मैंने आपको क्या बताया, जब आप GDP निकालते हो, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, GDP निकालने, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, ये एनसीईआरटी की भाषा में निकालने GDP. हालांकि मैंने अगेन आपको बताया GDP निकालने का ये सही तरीका नहीं है, ठीक है। तो GDP आपकी कई सारे फॉर्मूले लगाए जाते हैं तब आपका GDP निकलता है, ठीक है। फिलहाल जो एनसीईआरटी में दिया है हम उस पर फोकस करते हैं। ये कह रहा है कि GDP is, GDP stands for gross domestic product. देखिए डोमेस्टिक शब्द को ध्यान देना बहुत जरूरी है, ठीक है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, डोमेस्टिक का मतलब होता है विद इन द कंट्री, यानी अपने देश के अंदर ही प्रोड्यूस की कोई कोई भी चीज, विद इन द कंट्री, डन, ठीक है। अच्छा अब ध्यान दीजिएगा, तो GDP ऑफ अ कंट्री, तो sum of production in the three sectors, यानी तीनों सेक्टर्स ने जितना पैसा कमाया है एक साल के अंदर, जितना प्रोड्यूस किया है उसको ऐड कर दीजिए, आपको GDP मिल जाएगा। तो GDP equals to production of primary plus secondary plus tertiary, ठीक है, डन। तो ये अपने एनसीईआरटी के हिसाब से डेफिनेशन है। एनसीईआरटी कहता है कि GDP अगर आपको निकालना तो आप क्या करिए, प्राइमरी, सेकेंडरी और Tertiary Sector में जिसने जितना कमाया एक साल के अंदर उसको सबको ऐड कर दीजिए, आपको GDP मिल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं बच्चे के question पे, टमाटर और केचप वाले।
तो बच्चे का सवाल यही था कि सर क्या हम टमाटर का वैल्यू ऐड करेंगे GDP में? तो मेरा answer है जी हाँ, या ऐड करेंगे। क्यों ऐड करेंगे बताता हूं आपको। टमाटर किसमें आया? Primary Sector के अंदर, ठीक है। तो Primary Sector वाले ने टमाटर बेचा है ना, तो जितना भी टमाटर उसने बेचा, 100 किलो, 200 किलो, 400 किलो, 500 किलो, उसका जितना भी पैसा आया वो Primary Sector के खाते में जाएगा, ठीक है, because वो Primary Sector का प्रोडक्ट है, फाइनल प्रोडक्ट उसका टमाटर ही है, वो टमाटर ही बेच रहा है, टमाटर को कन्वर्ट नहीं कर रहा है, वो Primary Sector है। तो Primary Sector में उस किसान ने जितना भी टमाटर बेचा होगा, 400 किलो, 500 किलो, 600 किलो, 800 किलो, वो जितना भी बेच करके उसका जितना भी पैसा आएगा, जो भी वैल्यू आएगा, वो किसके खाते में जा रहा है? वो जा रहा है Primary Sector के खाते में। तो जब GDP आप निकालने बैठोगे तो वो वैल्यू ऐड की जाएगी। अब देखिए सेकेंडरी वाले ने क्या किया, उसको परचेज कर लिया, जो फैक्ट्री थी उसने उसको परचेज कर लिया। अब परचेज करने के बाद उससे क्या किया, केचप बनाया। तो फैक्ट्री का जो फाइनल प्रोडक्ट है वो टमाटो केचप है, ना कि टमाटर, ठीक है, because टमाटर के अलावा भी उसमें बहुत सारी चीजें ऐड की गई हैं, जेन्युइन बात है, ठीक है, बहुत सारी चीजें उसमें ऐड होगी तब जाके केचप बनेगा। तो जो Secondary Sector है उसका फाइनल प्रोडक्ट था वो टमाटर का केचप, ठीक है, टमाटर का सॉस, डन। तो जो Secondary Sector जितना भी टमाटो केचप बेचेगा मार्केट में, ठीक है, फॉर एग्जांपल लेट्स से कि उन्होंने 2000 पैकेट केचप के बेच दिए, तो जो 2000 पैकेट का जो वैल्यू है वो काउंट किया जाएगा अभी किसके अंदर, GDP के अंदर, डन। अब इसको ऐसे समझते हैं, इसको चलिए टमाटर केचप वाले एग्जांपल से ही समझ लेते हैं इसको। देखो बहुत सिंपल है कि, uh, do I have any other page? अच्छा ठीक है, तो इसको टमाटर केचप वाले एग्जांपल से समझ लेते हैं। देखिए मान लीजिए कि प्राइमरी ने क्या किया कि प्राइमरी ने, Primary Sector की अगर हम बात करें तो उसने क्या किया कि रुपीस, अ, टेन पर केजी के हिसाब से, 10 रुपए पर किलो के हिसाब से, अ, लेट्स से कि करीब, अ, 500 केजी टमाटर जो है बेच दिया, 500 किलो टमाटर जो है टोमेटो सेल कर दिया, ठीक है, टोमेटो सेल कर दिया, डन। तो अगर प्राइमरी का प्रोडक्शन निकालने जाओगे कि प्राइमरी ने कितना प्रोड्यूस किया, प्राइमरी का प्रोडक्शन निकालने जाओगे तो हम लोग कैसे निकालेंगे, डेफिनेट सी बात है, इसको मल्टीप्लाई करके निकाल लेंगे, है ना, यानी 500 इंटू टेन कर लो, कितना हुआ भाई, 500 इंटू टेन कितना हो गया, यानी 5000। तो भाई प्राइमरी ने कितना कंट्रीब्यूट किया, 5000, डन, सॉर्टेड, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या हो रहा है, अब हम क्या कर रहे हैं, लेट्स टॉक अबाउट सेकेंडरी। अब सेकेंडरी ने क्या किया, इसका केचप बना दिया। सेकेंडरी ने क्या किया, इसका केचप बना दिया, ठीक है, सेकेंडरी ने क्या किया, इसका केचप बना दिया, है ना। और केचप सेल किया जा रहा है लेट्स से, आ, हम लोग लेट से 50 रुपए पर पैकेट, 50 रुपए का एक पैकेट जो है ये लोग केचप का सेल कर रहे हैं, है ना। और लेट से इन्होंने क्या किया, करीब 2000 पैकेट जो थे, 2000 यहाँ पे पैकेट सेल कर दिए, ठीक है, 2000 पैकेट यहाँ पे बेच दिए, सेल कर दिए। तो अगर आप इनका प्रोडक्शन निकालोगे तो कितना आएगा, प्रोडक्शन कितना आएगा बच्चे इनका, 50 इंटू दो हजार, ठीक है, दैट इज कितना हुआ हमारा, 5 इंटू टू कितना हुआ बच्चे, 10 हो गया, डन। और कितने जीरो, 1 2 3 4, 1 2 3 4, ठीक है, 1 2 3 और 4 कितना हो गया, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है।
तो लगभग लगभग एक लाख रुपए, ठीक है, लगभग लगभग एक लाख रुपए के आसपास, डन। तो ये इनका प्रोडक्शन हो गया। अब अगर मान लो कि ये जो आपका केचप है ये कहां जाएगा, ये जाएगा बेटा दुकान के अंदर, डन। तो ये जो आपका केचप है कहां जाएगा, जाएगा दुकान पे, because आप कहां से खरीदोगे, आप खरीदोगे दुकान से, डेफिनेट सी बात है, because हम डायरेक्ट कंपनी थोड़ी खरीद रहे हैं, हम तो दुकान से खरीद रहे हैं। तो दुकान वाले भैया ने क्या किया कि लेट से दुकान वाले भैया ने इसी केचप को दुकान वाले भैया ने सेल किया लेट से सौ रुपए पर पैकेट, ठीक है। दुकान वाले भैया क्या कर रहे हैं, सौ रुपए पर पैकेट बेच रहे हैं, और इन्होंने टोटल कितना सेल किया, टोटल सेल किया इन्होंने कितना सेल किया, लेट से कि आपको इन्होंने अपने एक महीने के अंदर सौ रुपए पर पैकेट बेच रहे हैं, इन्होंने बेच दिए बीस पैकेट, ठीक है, इन्होंने बेच दिए बीस पैकेट। तो इनका प्रोडक्शन कितना हो जाएगा, इनके प्रोडक्शन कितना हो जाएगा, इनका प्रोडक्शन हो जाएगा that is twenty into hundred. तो यहाँ कितना हो गया बेटा, ये बहुत सिंपल सी बात है, दो इधर हो गया, तीन जीरो इधर हो गए, तो यानी दो हजार रुपए, ठीक है। तो जब आप GDP निकालने जाओगे अगर एनसीईआरटी वाले फॉर्मूले से, तो इसका GDP बड़ा सिंपल है कि हम लोग क्या करेंगे, Primary Sector का पांच हजार रुपया ऐड कर देंगे, ठीक है, Primary Sector का पांच हजार ऐड कर देंगे, प्लस एक लाख रुपए इसके ऐड कर देंगे, ठीक है, एक लाख रुपए इसके ऐड कर देंगे, और प्लस अपन इसने कितना कमाया दुकानदार ने, दो हजार रुपए इसको ऐड कर देंगे, तो ये अपने को क्या दे देगा, GDP दे देगा। तो हमने क्या देखा अभी टमाटो केचप वाले एग्जांपल में कि हर एक सेक्टर का जो प्रोडक्शन है, फाइनल प्रोडक्शन, आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उसको यूज कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि जो किसान टमाटर उगा रहा है उसने क्या किया कि दस रुपए, दस रुपए पर किलो के हिसाब से पांच सौ किलो टमाटर बेच दिया, तो इसके पास कितना प्रॉफिट आया, इसके पास टोटल प्रोडक्शन का कितना आया, पांच हजार रुपए, ठीक है। अब जो Secondary Sector की बात करें, जिसने उसका टमाटर का इस्तेमाल करके केचप बनाया, उसका फाइनल प्रोडक्ट क्या, उसका फाइनल प्रोडक्ट केचप है। तो उसने क्या किया, केचप बना के होलसेल में पचास रुपए पर पैकेट बेच दिया। तो इसका टोटल कितने पैकेट बेचे इन्होंने, दो हजार पैकेट बेचे। तो आप देख सकते हैं कि एक लाख रुपए इन्होंने कमा लिए, एक लाख रुपए इनका प्रोडक्शन आ गया, सेल आ गया, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो दुकानदार ने खरीदा, ऑब्वियस सी बात है कई सारे दुकानदार खरीदेंगे, उसमें से दुकानदार ने जो है सौ पैकेट, सौ रुपए पर पैकेट के हिसाब से बीस पैकेट बेच दिए, तो इसका कितना आया, इसका आया दो हजार। तो जब आप GDP निकालने जा रहे हो तो आप तीनों के फाइनल प्रोडक्ट्स को ही काउंट करोगे, है ना, because यहाँ पे दुकानदार सर्विस प्रोवाइड कर रहा है आपको सामान बेच करके, वो बना नहीं रहा है, वो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, आपको बेच रहा है सामान, ठीक है, दुकान खोल करके बैठा है, शॉपकीपर है वो, राइट बच्चों। तो यहाँ पे शॉपकीपर का जो फाइनल कॉन्ट्रीब्यूशन है दो हजार रुपए है, सेकेंडरी मतलब जो फैक्ट्री है उसका कंट्रीब्यूशन लाख रुपए है और किसान का कंट्रीब्यूशन पांच हजार रुपए। किसान बिलोंग करता है प्राइमरी को, फैक्ट्री बिलोंग करती है सेकेंडरी को, और शॉपकीपर बिलोंग करता है आपका टर्शरी को। तो तीनों का अपना अपना प्रोडक्शन है और हम क्या करते हैं, एक साल में तीनों सेक्टर्स ने कितना कमाया है, कितना प्रोड्यूस किया है, इसको ऐड करके क्या निकाल देते हैं, that is GDP, that is gross domestic product. अच्छा, एक बात आपको ध्यान रखनी है यहाँ पे, सिंस डोमेस्टिक की बात की जा रही है तो डोमेस्टिक के अंदर कभी भी फॉरेन इनकम को इंक्लूड नहीं किया जाता। यानी मान लीजिए कोई इंडियन कंपनी अगर बाहर विदेश में काम कर रही है, फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात करता हूं, अगर मान लीजिए मैंने अपने समोसे का जो दुकान है वो युगांडा के अंदर खोल दिया, तो युगांडा में जो मैं पैसे कमाऊंगा वो भारत की GDP में काउंट नहीं किया जाएगा, उसको आप काउंट कर सकते हैं भारत के जीएनपी में, जिसे आप कहते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है, सॉलिड है।
तो जितना भी पैसा, जितना भी सर्विसेज और गुड्स एंड सर्विसेज से जो भी पैसा इंडिया के अंदर बनाया जा रहा है उसी को आप काउंट करोगे GDP के अंदर। जो पैसा बाहर से आ रहा है, विदेश से आ रहा है, उसको आप नहीं काउंट करोगे। माना आप ऐसा समझ लो कि मेरी जो समोसे की दुकान है वो इंडिया के हो सकता है पांच शहरों में खुली हो, दिल्ली में हो, मुंबई में हो, कई जगह हो, पांच शहरों में हो, तो उन पांच दुकानों से जितना भी पैसा मैं कमा रहा हूं वो काउंट करूंगा मैं इंडिया के GDP में। पर जो मेरी दुकान युगांडा के अंदर है, होनोलुलु के अंदर है, वहां से जो पैसा आ रहा है उसको मैं इंडिया के GDP में काउंट नहीं करूंगा, उसे मैं काउंट करूंगा जीएनपी के अंदर, यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के अंदर। तो ध्यान रखिएगा GDP और जीएनपी का सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि जो फॉरेन इनकम है उसको आप जीएनपी में काउंट नहीं करते, ठीक है, सॉरी GDP में काउंट नहीं करते, ध्यान रखिएगा इस चीज को। डन। चलिए तो बच्चों हमने क्या देखा अभी यहाँ पे, एक बार दोबारा से मैं आपको एक कॉन्सेप्ट रिवाइज करा देता हूँ, because कई बार ऐसा होता है यार कि दिक्कत आती है, परेशानी आती है। तो हमने क्या देखा, जब हम तीनों सेक्टर्स को यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, आपस में कंपैरिजन चल रहा है तीनों सेक्टर्स का, तो हम सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू को ही यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू को। तो मैंने आपको बताया, मान लीजिए डॉगेश क्रीम बिस्किट बनाया जा रहा है यहाँ पे, है ना, इसका टैगलाइन क्या था, जो खाए हुई हुई बोल के जाए। तो हमने यहाँ पे पहली बात गेहूं खरीदा, गेहूं को आटे में कन्वर्ट किया, उसमें बटर चीनी ये सब मिलाया, है ना। तो जो गेहूं है वो हमारा रॉ मटेरियल है, जो बाकी सामान है वो हमारा क्या इंटरमीडिएट गुड्स है। इंटरमीडिएट गुड्स मतलब वो सामान जिसका इस्तेमाल आप किसी फाइनल प्रोडक्ट को बनाने में कर रहे हो, और जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है वो हमारा बिस्कुट है, ठीक है, बिस्कुट यार फिर बिस्किट कह लीजिए। अच्छा, अब ये बिस्कुट का जो दाम है पंद्रह रुपए, इसमें हर चीज का वैल्यू एडेड है, डन, सॉर्टेड है। तो हम जो फाइनल जब Secondary Sector का आउटपुट निकालने जाएंगे तो इस दाम को कैलकुलेट करेंगे। अच्छा, अब मैंने आपको क्या कहा कि हम लोग कई बार जो है किसी भी देश के प्रोग्रेस को नापने के लिए economy के हम लोग GDP कैलकुलेट करते हैं, यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट को कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो GDP क्या है, फाइनल वैल्यू, वैल्यू है आपके फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की तीनों सेक्टर्स के अंदर, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी के जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं उनके वैल्यू को हम ऐड कर लेते हैं, उसके बाद हमको मिल जाता है GDP, ठीक है। जहां पे मैंने फॉर एग्जांपल टोमेटो केचप और टमाटर वाला एग्जांपल लिया, जो बच्चे ने मेरे से question पूछा था। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल लिया कि मान लीजिए एक किसान है वो टमाटर उगा रहा है, तो उसने let's say कि पांच, उसने let's say 500 kilo टमाटर बेचा, तो वो जो 500 किलो टमाटर का वैल्यू है वो किसमें काउंट किया जाएगा, वो काउंट किया जाएगा Primary Sector के अंदर, ठीक है। अब उस टमाटर को लेकर के कोई फैक्ट्री अगर केचप बनाती है, केचप बना के बेचती है, तो जो केचप का वैल्यू है वो काउंट किया जाएगा सेकेंडरी के हिस्से में। और मान लीजिए उसी केचप को कोई दुकानदार जो है किसी कस्टमर को बेचता है, तो वो क्या करे, एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, तो जितना भी वो बेचेगा तो उसका जो भी वैल्यू आएगा वो काउंट किया जाएगा Tertiary Sector में। और जब आपको GDP निकालना होगा तो तीनों सेक्टर्स के वैल्यू को आप ऐड करके GDP को निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी प्राइमरी ने जितना कमाया, सेकेंडरी ने जितना कमाया और टर्शरी ने जितना कमाया, ठीक है। तो यहां पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, डन। चलिए।
अच्छा, अब अगर आप देखोगे तो ये क्या शो करता है, जिसका GDP आप देखोगे जिन कंट्रीज का काफी बड़ा होता है, काफी जबरदस्त होता है, ऐसी कंट्रीज है ना काफी बड़ी, मतलब वो डेफिनेट सी बात है उनका economy भी उतना ही मजबूत होता है। तो ये दिखाता है GDP क्या दिखाता है आपको कि किसी देश का economy कितना मजबूत है, कितना स्ट्रांग है। अच्छा, अब इंडिया में, भारत के अंदर GDP को मेजर करने का जो टास्क है वो कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री करती है। कौन सी? सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस, जो आता है under the ministry of statistics and programme. तो ये बड़ा अच्छा टॉपिक है, बड़ा बढ़िया है कि इंडिया में अगर आपसे पूछ ले वन नंबर में कि GDP कैलकुलेट कौन करता है, तो भारत के अंदर GDP कैलकुलेट करने का काम किसका है? सेंट्रल मिनिस्ट्री का। कौन सी मिनिस्ट्री करती है? Ministry of statistics and programme. और इसके अंदर कौन सा ऑफिस करता है? Central statistics office. तो ये करता है भारत के अंदर GDP कैलकुलेट। चलिए आगे बात करते हैं ना। अब एक बार GDP के शेयर पे थोड़ा सा नजर डाली जाए तो अगर आप देखोगे प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी ने कितना पैसा कमाया। अगर 1973-74 की बात करिए तो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका रहा है? ठीक है, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका रहा है? लगभग लगभग आप देखेंगे 73-74 के अंदर तो प्राइमरी ने भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूट किया है, सेकेंडरी ने थोड़ा कम किया, उसके बाद आपने टर्शरी ने भी ठीक ठाक किया है। 2013-14 में अगर आप देखोगे तो प्राइमरी का जो शेयर है वो काफी कम आपको दिखाई देता है, सेकेंडरी थोड़ा ज्यादा है और सबसे ज्यादा जो है आपको यहाँ पे टर्शरी दिखाई देता है। ठीक है, तो अगर आप देखोगे तो टर्शरी का शेयर यहाँ पे सबसे ज्यादा ज्यादा है, सबसे ज्यादा लार्जेस्ट है। ठीक है, टर्शरी का जो शेयर है बेटा वो क्या है यहाँ पे? लार्जेस्ट है। डन, सॉर्टेड। तो हमने क्या देखा अभी यहाँ पे कि हमने दो, हमने ग्राफ्स को कंपेयर किया, पाई चार्ट इसको बार ग्राफ्स को कंपेयर किया और क्या दिखाई दिया अपने को कि अगर हम GDP शेयर की बात करें तो GDP शेयर के हिसाब से 1973-74 में जो है Primary Sector का कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा है, सेकेंडरी का थोड़ा कम है, टर्शरी का भी ओके ओके। लेकिन 2013 मतलब यहां से यहां तक के बीच में आप देखोगे तो जो हमारा Tertiary Sector है उसने एक बड़ा उछाल मारा, एक बड़ा जंप मारा है। ठीक है, यानी Tertiary Sector का कंट्रीब्यूशन हाईएस्ट हो गया, उसके बाद सेकेंडरी है और सबसे कम आपको प्राइमरी का दिखाई देता है। डन। अब इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? Rising importance of the tertiary sector. ठीक है, तो आपको क्या लगता है Tertiary Sector एकदम से इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया, एकदम से इसका कंट्रीब्यूशन इतना ज्यादा बढ़ क्यों गया, ऐसा क्या हो गया कि यहाँ पे एकदम ज्यादा चीजें प्रोड्यूस होने लगी? देखिए इसके पीछे कुछ कारण है। नंबर वन, अब अगर हम बात करें सर्विसेज, जैसे हॉस्पिटल हो गया, आपके स्कूल्स हो गए, पोस्ट टेलीग्राफ सर्विसेज हो गई, ठीक है, पुलिस स्टेशन हो गया, आपके कोर्ट्स हो गए, विलेज के अंदर, गांव के अंदर कई बार जो ऑफिसेज होते हैं पंचायत वगैरह के, है ना, वो हो गए, या शहरों के अंदर आपका नगर निगम हो गया, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हो गया, डिफेंस हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, बैंक हो गए, इंश्योरेंस हो गए, है ना, ये ऐसी सर्विसेज हैं जो हर एक इंसान को एक अच्छी जिंदगी जीने के लिए चाहिए। हमारे लिए बेसिक सर्विसेज है, because इनके बिना मतलब समाज को चलाना बहुत मुश्किल है। ठीक है, अगर आप देखोगे जब एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री डेवलपमेंट डेवलप हुए तो उसके साथ साथ कई सारी और सर्विसेज डेवलप हुई। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपको आप एक किसान हो, ठीक है, आपने क्या किया कि बहुत ज्यादा आलू प्याज उगा लिया। अब हो सकता है कि सीजन में या मार्केट में आलू प्याज का डिमांड नहीं हो, तो ऐसे केसेस में आपको नुकसान हो जाएगा। तो अभी क्या है कि अगर आप देखोगे कोल्ड स्टोरेज होते हैं, कोल्ड स्टोरेज का काम क्या होता है कि सब्जियों को एकदम, एकदम माइनस टेम्परेचर्स के अंदर स्टोर करके रखना, और जब मार्केट में दाम अच्छा हो जाता है तो किसान इसको निकाल करके बेच देता है अच्छे पैसों पे, ठीक है। तो ये जो कोल्ड स्टोरेज सर्विसेज है ये क्यों आई? क्योंकि एग्रीकल्चर बढ़ा, इंडस्ट्री बढ़ी। तो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री के बढ़ने से कई सारी नई सर्विसेज अभी हमारे मार्केट में आ गई। फॉर एग्जाम्पल ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ट्रेडिंग हो गई, स्टोरेज हो गया, है ना। और इनफैक्ट अगर आप देखोगे कि किसान को, जैसे हमने एग्जांपल लिया था डॉगेश किसान डॉगेश बिजनेसमैन का, तो वहां पे क्या किया जा रहा था, गन्ने को ट्रांसपोर्टेशन द्वारा यानी ट्रक द्वारा कहां पहुंचा जा रहा था, मिल के अंदर यानी फैक्ट्री के अंदर। तो अगर आप देखोगे तो जैसे जैसे एग्रीकल्चर बढ़ता है तो डेफिनेट सी बात है एग्रीकल्चर को फैक्ट्री से कनेक्ट करने का जरूरत है। उसके लिए क्या चाहिए होगा, उसके लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन चाहिए होगा, बेहतर गाड़ी की सर्विसेज चाहिए होंगी। उसके बाद जब सामान बना लिया जाता है फैक्ट्री में तो उसको मार्केट तक पहुंचाना भी जरूरी है, because अगर मार्केट तक नहीं पहुंचेगा तो सामान का कोई वैल्यू नहीं, कोई यूजेज नहीं रह गया। तो वहां पे भी आपका सर्विस सेक्टर का इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। फिर कई बार हमने क्या देखा एग्जाम्पल कि किसान क्या करता है कि मान लीजिए मार्केट में उसके सामान का दाम अच्छा नहीं मिल रहा, तो ऐसे में अगर वो बेचेगा तो उसको लॉस होगा। तो किसान लोग क्या करते हैं, उसको कोल्ड स्टोरेज में डाल देते हैं। कोल्ड स्टोरेज क्या है, एक ऐसी फैसिलिटी है जहां पे सब्जियों को बहुत कम टेम्परेचर पे स्टोर किया जाता है जिससे वो खराब नहीं होती, और जब सही समय आता है, मार्केट में सही दाम मिलता है तो किसान वहां से निकाल के उसको बेच सकता है। डन। तो आप देखोगे ये सर्विसेज क्या है बच्चे, टर्शरी सर्विसेज हैं, और ये तभी डिमांड में आ रही है जब आपके एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री भी ग्रो कर रहे हैं। डन, आगे बात करते हैं ना। अच्छा, इसके अलावा जब लोगों की इनकम बढ़ती है, ठीक है, जब आपके पास ज्यादा पैसा आता है तो आप ज्यादा सर्विसेज भी डिमांड करते हो। अब देखो पुराने जमाने में क्या था कि लोग जो है ना, जो सिंगल सिंगल सिनेमा हॉल्स होते थे तो उसमें जाते थे, ठीक है, because लोगों के पास पैसा कम था। जब लोगों के पास पैसा ज्यादा बढ़ा तो लोगों ने शॉपिंग मॉल्स का डिमांड किया, लोगों ने कहा कि हमें और ब्रांडेड कपड़े चाहिए, लोगों ने कहा कि यार हमको मल्टीप्लेक्स चाहिए, हमको एंटरटेनमेंट के लिए कई सारे खेलने की चीजें चाहिए। तो आज अगर आप शॉपिंग मॉल जाओ, कभी अभी आप मॉल घूमने जाइए तो आपको अलग अलग तरीके की दुकानें वहां दिखाई देती होंगी, है ना, अलग अलग तरीके की दुकानें, अलग अलग तरीके के शॉप्स आपको वहां दिखाई देती होंगी। आप ऐसा ऐसा क्यों है भाई? ऐसा इसलिए है यार क्योंकि हमारी इनकम बढ़ रही है तो हम ज्यादा सर्विसेज को डिमांड भी कर रहे हैं। हमें एंटरटेनमेंट चाहिए, हमें अच्छे स्कूल चाहिए, अच्छे कॉलेजेस चाहिए, हमें अच्छे हॉस्पिटल्स चाहिए, राइट बच्चों, ठीक है। हमें टूरिज्म एक्टिविटी भी करना है। आप देखोगे अब लोगों के पास पैसा है तो आपको वीकेंड्स में कभी भी छुट्टी होती है, फ्राइडे सैटरडे संडे अगर छुट्टी है तो लोग आधे ज्यादा टाइम आपको पहाड़ों में दिखाई देते हैं। अब एज ए रिजल्ट आप देखेंगे पहाड़ों के अंदर ज्यादा ज्यादा होटल्स बन रहे हैं, दुकानें खुल रही हैं, रेस्टोरेंट्स खुल रहे हैं, कैफे खुल रहे हैं। तो ये क्यों है? Because लोगों के पास पैसा है तो लोग इन सर्विसेज का डिमांड कर रहे हैं। एज ए रिजल्ट आप देखोगे कि सर्विस सेक्टर यहाँ पे बूम कर रहा है, राइट बच्चों। इसके अलावा अगर आप देखोगे कि अभी क्या है कि लोग पहले सिर्फ स्कूल जाते थे या कोचिंग्स होती थी तो घर में आसपास ट्यूटर्स पढ़ा दिया करते थे। अभी क्या है, लोगों को ना कोचिंग्स ऑर्गेनाइज चाहिए, तभी आप देखो इतने सारे नए नए इंस्टीट्यूट्स आ रहे हैं। लोगों को पहले क्या होता था, कॉम्पिटेटिव exam JEE NEET crack करने के लिए इतने रिसोर्सेज नहीं होते थे, और भी कॉम्पिटिशन्स को क्रैक करने के लिए इतने रिसोर्सेज नहीं होते थे। अभी अगर आप देखोगे फॉर एग्जाम्पल, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल लेते हैं कोविड नाइनटीन का। कोविड नाइनटीन में जब बच्चे अपने घर में बंद हो गए, जब स्कूल बंद हो गए, तो आपने देखा होगा ऑनलाइन एजुकेशन कितना ज्यादा ग्रो किया है, है ना। ऑनलाइन एजुकेशन का डिमांड आया क्योंकि बच्चे डिमांड मार्केट में क्रिएट हुआ, है ना। लोगों के पास डेफिनेट सी बात है पैसे थे, लोग स्कूल की फीस तो दे ही रहे थे, लेकिन स्कूल बच्चा जा नहीं पा रहा है, तो स्कूल्स ने भी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट किया। इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा गाइडेंस चाहिए, एक्स्ट्रा आपको exam क्लियर करने के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए, तो वहां आप देखोगे कि कई सारे जो बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म्स है वो आना स्टार्ट हुए। उसमें हमारा भी एक प्यारा सा प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला है, है ना, जिसने बच्चों के प्यार को एकदम बढ़िया प्लेटफॉर्म के फॉर्म में क्रिएट किया और आप देखो कितने सारे बच्चे आज उससे बेनिफिट हो रहे हैं, राइट। तो कोविड के टाइम पे क्या हुआ, जो ऑनलाइन एजुकेशन का डिमांड था वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। अभी भी आप देखोगे कि ऑनलाइन एजुकेशन से कितने सारे बच्चे बेनिफिट होते हैं, खासकर वो बच्चे जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है या पास में कोई अच्छा स्कूल नहीं है या इतने अच्छे टीचर्स अवेलेबल नहीं है अपने आसपास जो उनको पढ़ा सकें, आगे बढ़ा सकें, तो वो बच्चे अभी ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू आप देख सकते हो कितने आराम से, कितने मजे से पढ़ रहे हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल जब udaan वाईटी चैनल स्टार्ट किया था, उसके पीछे भी यही इनिशिएटिव था कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो इवन बहुत कम कॉस्ट ऑफ बैच भी अफोर्ड नहीं कर पाते। तभी हमने सोचा यार कि कुछ ऐसा चैनल लेके आया जाए जहां पे बच्चों को क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करें, बिल्कुल क्लासरूम एनवायरनमेंट के साथ, है ना। तो तब आप देखोगे udaan चैनल आया आपके पास। तो बच्चे ये एक, एक, एक डिमांड के चलते आप देख सकते हो कि सर्विसेज का डिमांड बढ़ रहा है, because बच्चों का डिमांड था, इस वजह से आप देखोगे कि यहाँ पे एक सर्विस क्रिएट हुई। तो वैसे ही जब लोगों के हाथ में ज्यादा पैसा आता है तो लोग ज्यादा चीजें खर्च करते हैं, राइट, ज्यादा चीजें चाहते हैं। लोग चाहते हैं कि उनके पास ज्यादा रेस्टोरेंट्स आए जहां बाहर जाके खा सकें, लोग घूमने जाते हैं, शॉपिंग करते हैं, उनको शॉपिंग मॉल्स चाहिए, है ना, हॉस्पिटल चाहिए, स्कूल चाहिए। तो ये सारी चीजें क्या है बच्चे, सारी चीजें आती हैं सर्विस सेक्टर के अंदर, Tertiary Sector के अंदर, राइट। अच्छा, अब अगर मैं आगे बात करूं, पिछले दस सालों के अंदर बहुत सारी नई सर्विसेज अभी यहाँ पे आ गई हैं। इनफैक्ट आप देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई जो है आजकल कितना ज्यादा मार्केट में बूम कर रहा है। लोगों ने वो चैट जीपीटी खोल रखा है, आजकल चैट जीपीटी से सब अपना काम करवा रहे हैं, असाइनमेंट्स करवा रहे हैं, चीजें लिखवा रहे हैं, है ना। तो बच्चे डेफिनेट सी बात है, लोगों के अंदर आलस है, कई बार क्रिएटिविटी की कमी है, और इस बात को जो आपके टेक्नीशियंस हैं उन्होंने क्रैक किया। तो एज अ रिजल्ट आप देखोगे कई सारी नई सर्विसेज आ गई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड काफी एप्लीकेशंस आ रहे हैं जो आपकी बहुत सारी चीजों को ट्रैक कर रहे हैं। आज आप देखोगे स्मार्ट वॉचेस आ गई। अब जब लोग जॉगिंग करते थे, रनिंग करते थे, उनको पता ही नहीं चलता था कि उन्होंने कितना कैलोरी बर्न किया, कितना एक्सरसाइज किया। अब इन सब चीजों को ट्रैक करने के लिए आप देखो कुछ नई सर्विसेज आए। कैसे आई हैं? आपके स्मार्ट वॉचेस आ गए, तो वो लोग पहन लेते हैं हाथ में, तो लोगों को पता चल जाता है कि उन्होंने कितना एक्टिविटी किया है, क्या उनको करना चाहिए। तो ऐसे ऐसे करके आप देखोगे तो मार्केट में जब चीजों का डिमांड आता है तो सर्विसेज क्रिएट होती है, ठीक है। और ये एक बहुत बड़ा रीजन है कि हमारा सर्विस सेक्टर पिछले कुछ सालों में बूम किया है, ठीक है, यानी काफी ज्यादा ग्रो कर गया है। और ग्रो करेगा, लोग सर्विसेज खरीदेंगे, लोग पैसा खर्च करेंगे, तो डेफिनेट सी बात है GDP में सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन भी बढ़ेगा ही बढ़ेगा, राइट बच्चों।
पिछले दस सालों में कई सर्विसेज आ गई, जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गई है ना, तो ये इंपॉर्टेंट हो गई है। तो इनफैक्ट अगर आप देखोगे आपका जो फोन है, फोन जो आप यूज करते हो, सब लोग कॉल करते हैं, सब लोग बातचीत करते हैं, इंटरनेट जिसको आप यूज करके क्लास ले रहे हो, तो ये सारी क्या है बच्चे, ये सारी सर्विसेज ही तो हैं। तो आज इसका यूजेज अगर आप देखोगे बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो जब आप ज्यादा इन चीजों पे खर्च करोगे तो डेफिनेट सी बात है इनकी इनकम भी ज्यादा होगी, और दैट इज वाई आप देख रहे हो कि GDP के अंदर जो शेयर है Tertiary Sector का वो लगातार बढ़ता जा रहा है, राइट बच्चों। चलिए ना, अब सवाल उठता है कि यार आधे लोग काम कहां करते हैं, where are the people employed, है ना, एक अपने आप में एक बहुत बड़ा question है, ठीक है। आइए इसके लिए हम ना पहले ग्राफ चार्ट्स देखते हैं, उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि लोग काम कहाँ करते हैं, ठीक है, डन। अच्छा, जैसे अगर आप शेयर ऑफ GDP की बात करें तो अगर हम शेयर ऑफ GDP की बात करें तो हमको एक बात तो समझ में आ गई कि 1973 से 74 के बीच में, 74 और 2013-14 के बीच में जो एक सेक्टर सबसे ज्यादा ग्रो किया है वो है आपका Tertiary Sector, ठीक है। यानी टर्शरी ने सबसे ज्यादा ग्रोथ यहाँ पे शो किया इन टर्म्स ऑफ GDP। 73 में भी टर्शरी का ठीक ठाक ग्रोथ था, लेकिन प्राइमरी का भी काफी अच्छा ग्रोथ था। अभी आप देख सकते हो कि 2013-14 में प्राइमरी काफी कम हो गया है और आपका Tertiary Sector जो है वो काफी ज्यादा बूम कर रही है, ठीक है। अब सवाल उठता है क्या सेम चीज एम्प्लॉयमेंट के बात के लिए भी है? भला आपने ये तो देखा कि टर्शरी का शेयर GDP के अंदर काफी ज्यादा है और प्राइमरी का कम है, लेकिन क्या एम्प्लॉयमेंट के लिए भी बात सही साबित होती है? क्या लोग एम्प्लॉयड हैं Tertiary Sector के अंदर? तो यहाँ पे जो आपका बार ग्राफ है वो कुछ अलग सी कहानी बताता है। अगर आप देखोगे बच्चों की परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे अगर आप 77 और 78 का डेटा उठाइए तो 71% जनता किसमें एंगेज्ड है? आपके एग्रीकल्चर वाले सेक्टर में, यानी Primary Sector में। और अगर आप देखें 2017-18 का डेटा तो यहाँ पे भी 44% जनता जो है वो Primary Sector में ही काम कर रही है, ठीक है। सेकेंडरी की बात करें तो 77 में, 1977 में 11% जनता सेकेंडरी में काम कर रही थी, जो बढ़ के अभी 25% हो गई है, ठीक है। और अगर हम टर्शरी में बात करें तो टर्शरी में जितना बड़ा बूम आपके GDP में आया है उतना बड़ा बूम एम्प्लॉयमेंट में नहीं आया। यानी अगर हम बात करें 1977-78 की तो देश के 18% जनता Tertiary Sector में काम कर रही थी, और अब जो है 2017-18 का डेटा उठाइए तो सिर्फ 31% जनता ही यहाँ पे Tertiary Sector में काम कर रही है। यानी लार्जेस्ट एम्प्लॉयमेंट की बात की जाए तो 1977 में भी Primary Sector था और 2017-18 में भी Primary Sector ही था, यानी एम्प्लॉयमेंट वाइज, ठीक है। तो हमने दो चीजें सीखी यहाँ पे। नंबर वन, पहली सीखी अगर हम GDP वाइज करें, अगर हम GDP वाइज करें, GDP की बात करें तो Tertiary Sector आपका लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, ठीक है। Tertiary Sector क्या है बच्चे आपका? लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर, ठीक है। Tertiary Sector क्या है हमारा? This is the largest contributor, ठीक है। ये सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट हमारा Tertiary Sector ही कर रहा है, लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, डन। और वही अगर मैं आपसे बात करूं एम्प्लॉयमेंट की, तो एम्प्लॉयमेंट के केस में जो प्राइमरी है वो आपका लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो एम्प्लॉयमेंट में जो आपका Primary Sector है बेटा ये आपका लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, ठीक है। प्राइमरी जो है हमारा क्या है बच्चे? लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर।
ठीक, तो ये अपने आप में ना बड़ी चौंकाने वाली बात है, अपने आप में काफी ज्यादा क्वेश्चनेबल बात है कि यार ऐसा क्यों है कि अगर GDP के अंदर टर्शरी ने इतना कंट्रीब्यूट किया है तो एम्प्लॉयमेंट में कंट्रीब्यूट क्यों नहीं किया। आइए बात करते हैं, देखते हैं कि मैक्सिमम लोग कहां पे यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है, कि where are most of the people employed. अगर आप देखोगे आधे से ज्यादा जो जनता है भारत की वो अभी भी Primary Sector के अंदर ही काम कर रही है, ठीक है। और अगर आप GDP की बात करोगे तो GDP का कंट्रीब्यूशन बहुत कम है। और वही अगर सेकेंडरी और टर्शरी की बात करें तो ये सेक्टर्स कंपैरेटिवली काफी कम लोगों को रोजगार दे रहे हैं, काफी कम लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं। लेकिन अगर इनके GDP के शेयर की बात करें तो भैया जो भारत का फोर फिफ्थ पार्ट ऑफ GDP है वो सेकेंडरी और टर्शरी कंट्रीब्यूट करते हैं, यानी GDP वाइज इनका कंट्रीब्यूशन ज्यादा है और एम्प्लॉयमेंट वाइज अभी भी Primary Sector का कंट्रीब्यूशन ज्यादा है। तो अब बच्चे इससे क्या समझ पाते हो, ऐसा क्यों है यार, ऐसा क्या लगता है आपको, ऐसा क्यों होता है? आइए इसको समझने के लिए देखते हैं एक जबरदस्त केस स्टडी जहां पे हमारी एक बड़ी जबरदस्त आंटी है लक्ष्मी आंटी। तो लक्ष्मी आंटी की कहानी को जानते हैं और तब हमें समझ में आएगा कि ऐसा क्यों है कि हमारा जो, अ, आपका एग्रीकल्चर सेक्टर है उसके अंदर एम्प्लॉयमेंट रेट इतना ज्यादा है, यानी ज्यादा लोग वहां पे एम्प्लॉयड क्यों है। चलिए तो उसको समझते हैं एक आंटी की कहानी से, यानी हमारी लक्ष्मी जी की केस स्टडी से। आइए तो लेट्स टॉक अबाउट दिस। तो चलो अब अगर आप देखोगे बच्चे तो लक्ष्मी क्या है, इनके पास कितना जमीन है, इनके पास दो हेक्टर का जमीन है, ठीक है। कितना जमीन है इनके पास बच्चों, इनके पास दो हेक्टर का इलाका है, ठीक है, और जो कि अनइरिगेटेड है। अनइरिगेटेड का मतलब यहाँ पे इरिगेशन का इनके पास कोई साधन नहीं है, यानी कोई ट्यूबवेल नहीं है, कोई इनके पास कनाल से पानी नहीं आ रहा, ठीक है। तो जितना भी पानी आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ आप समझ जाइए कि रेन यानी बारिश के पानी पे ही निर्भर है। तो इनके पास अलग से पानी लगाने का कोई साधन नहीं है खेतों के अंदर, सिर्फ और सिर्फ जो बारिश होती है उसी की मदद से ये लोग क्रॉप्स उगाते हैं, ठीक है। कौन से क्रॉप्स, जैसे ज्वार हो गया, अरहर हो गया, अरहर की दाल हो गई। तो डेफिनेट सी बात है ऐसे खेत में प्रोडक्शन तो आपका बहुत कम होने वाला है, है ना, और प्रोडक्शन नहीं होगा तो पैसे भी नहीं होंगे। जितने पांचों मेंबर्स हैं इसकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, फाइव मेंबर्स, पांचों के पांचों लोग जो है ना सेम खेत पे काम करते हैं पूरे साल भर, ठीक है, बिकॉज इनके पास कोई और जॉब करने के लिए है ही नहीं, राइट बच्चों, सॉर्टेड। तो इनके पास दो हेक्टेयर की जमीन है जो कि काफी कम है, इस पे कोई इरिगेशन का साधन नहीं है। ज्वार और अरहर की दाल ये लोग उगाते हैं और पांच मेंबर्स जो इनकी फैमिली में वो लोग पूरे साल जो है इसी खेत के ऊपर काम करते हैं, बिकॉज उनके पास कोई और काम धंधा नहीं है। अच्छा, अगर आप देखोगे हर कोई इंसान थोड़ा-थोड़ा काम कर रहा है, लेकिन किसी के पास बहुत सारा काम नहीं है, ठीक है। तो मतलब मान लीजिए कोई किसी ने बीज लगा दिए, किसी ने खेत की जुताई कर दी, किसी ने धान काट दिया, तो हर कोई इन काम जो हर कोई इंसान पांचों लोग जो है मिलके थोड़ा-थोड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि कोई भी एक इंसान पूरी तरीके से एम्प्लॉयड हो, ठीक है। इसी को आप कहते हो अंडर एम्प्लॉयमेंट, यानी जब आपके पोटेंशियल के मुताबिक आपसे काम ना करवाया जाए, ऐसा लगे कि आप काम कर रहे हैं लेकिन एक्चुअली में आप कोई काम नहीं कर रहे। अगर मैं देखूं इन पांच मेंबर्स में से अगर मैं दो मेंबर्स निकाल लूंगा ना तो भी इनके प्रोडक्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, बिकॉज जो पांच लोग यहां मिलके भी काम कर रहे हैं ना उससे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज नहीं हो रही। प्रोडक्टिविटी इंक्रीज तब होगी जब इन पांच में से दो या तीन लोग खेत पे काम करें और बाकी दो लोग कहीं और जाकर काम करें, तब जाके फैमिली इनकम बढ़ेगा, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन को आप कह सकते हैं अंडर एम्प्लॉयमेंट। और ये भारतीय एग्रीकल्चर की बहुत ही कॉमन कहानी है, यानी इंडियन एग्रीकल्चर में ये बात बहुत कॉमन है कि मैक्सिमम लोग जो दिखाई दे रहे हैं खेतों में काम कर रहे हैं उनका वहां यूटिलाइजेशन है ही नहीं।
बिकॉज उनके काम करने से कोई फायदा नहीं। अगर मान लीजिए एक खेत में पांच लोग काम कर रहे हैं, उन पांच में से दो लोग को भी हटा दोगे तो खेत का प्रोडक्शन डाउन नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे लोग दिखने में तो एम्प्लॉयड है बट एक्चुअली अनएम्प्लॉयड है, इसको कहते हैं मतलब डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट भी, ठीक है, कि दिखने में तो आपको लग रहा है वो काम कर रहे हैं बट एक्चुअली उनके काम से कोई फर्क पड़ नहीं रहा है, ठीक है। तो इसी को अपन अंडर एम्प्लॉयमेंट कह सकते हैं या फिर डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट कह सकते हैं। तो व्हाट इज अंडर एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, a situation where people are made to work, where people are made to work less than their potential, ठीक है, less than their potential, they may look to be employed, they may look to be employed but are actually unemployed, but are actually unemployed, ठीक है, done. This is also called, this is also called disguised unemployment. This is also called disguised unemployment, ठीक है, डन। चलिए, तो एक ऐसा सिचुएशन जहां पे लोगों को अपने पोटेंशियल के मुताबिक कम काम करवाया जाए, यानी पूरी तरीके से यूटिलाइज ना किया जाए, तो लोग दिखने में आपको एम्प्लॉयड लगेंगे बट एक्चुअली वो अनएम्प्लॉयड या अंडर एम्प्लॉयड है। इसको आप कई बार डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट के नाम से भी जानते हैं, तो इस बात को याद रखिएगा बच्चों, ठीक है। तो लक्ष्मी के केस में यही है कि यार उसके मैक्सिमम फैमिली मेंबर्स क्या है कि अभी डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड है, अंडर एम्प्लॉयड है, यानी पूरी तरीके से एम्प्लॉयमेंट नहीं हो रहा है उनका। अगर वो कहीं और यूटिलाइज कर लिए जाएंगे तो शायद कहानी कुछ और भी हो सकती है। आइए अब कहानी में एक ट्विस्ट आता है। मान लीजिए कि एक जमींदार है जिसका नाम है सुखराम। सुखराम क्या करता है, इनके घर पे आता है और जो है एक मेंबर को जो है हायर कर लेता है फैमिली के, किस पे, अपनी जमीन पे काम करने के लिए, ठीक है। हायर्स वन और टू मेंबर्स, तो बहुत सिंपल सी बात है, एक से दो लोगों को ये अपनी जमीन पे काम करने के लिए हायर कर लेता है, ठीक है। तो सुखराम कौन है, एक जमींदार है, इसके पास बड़ी जमीन है। ये आता है लक्ष्मी के पास, कहता है काम करो यार, अपने घर के दो लोगों को भेज दो मेरे यहाँ काम करने के लिए, ठीक है।
अब क्या है कि लक्ष्मी की फैमिली अभी थोड़ा एक्स्ट्रा इनकम अर्न कर पा रही, क्यों अर्न कर पा रही है? बिकॉज जो दो लोग हैं वो भी क्या कर रहे हैं, किसी और के खेत पे काम कर रहे हैं जिसके लिए उनको पैसे दिए जा रहे हैं। अच्छा, अगर इन दो लोगों को यहाँ पे लक्ष्मी के खेत से निकाल दिया तो क्या इसका कोई इंपैक्ट आया? इसका इंपैक्ट कुछ नहीं आया, बिकॉज वो दो लोग क्या थे, वो दो लोग अंडर एम्प्लॉयड थे, ठीक है। उन दो लोगों को निकालने से इनफैक्ट लक्ष्मी के इनकम जो है परिवार की बढ़ गई, बिकॉज वो लोग कहीं जा, और जाके काम कर रहे हैं तो ज्यादा बेहतर पैसे कमा पा रहे हैं, राइट। तो सिंस फाइव पीपल यहाँ पे नीडेड ही नहीं थी लक्ष्मी के छोटे से प्लॉट को देखने के लिए, तो अगर दो लोगों को आप हटा भी देंगे तो इससे कुछ खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। यानी अभी लक्ष्मी को इनफैक्ट फायदा हो गया कि लक्ष्मी जो है तीन लोगों के साथ अपने खेत पे काम भी कर पाएगी, उससे भी पैसा आएगा, प्लस वो जो उसके घर वाले, घर के दो लोग किसी और के खेत पे काम करने गए वहां से भी जो पैसा आएगा उससे फैमिली इनकम लक्ष्मी की बढ़ जाएगी, है ना बच्चों। चलिए, तो इस, इस एग्जाम्पल में क्या देखा कि जो ये दो लोग हैं, अच्छा इस एग्जाम्पल में क्या देखा बच्चों कि दो लोग तो यहाँ पे खेत पे काम करने चले गए, ठीक है। अब अगर आप देखोगे कि और दो लोगों को अगर निकाल दिया जाए और वो किसी फैक्ट्री में काम करने चले जाएं तो भी इसके खेत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इनफैक्ट इसकी फैमिली इनकम बढ़ जाएगी, बिकॉज जो दो हेक्टेयर का खेत है वो इतना बड़ा नहीं है कि आपको पांच लोगों की जरूरत है। तो अगर आपके दो लोग किसी और जमीन पे काम करने चले गए, दो लोग अगर मान लीजिए फैक्ट्री में काम करने भी चले गए, तो भी आपके खेत को मैनेज किया जा सकता है। तो दोबारा से क्या होगा, यहाँ पे जो इनकम है फैमिली की बढ़ जाएगी, और अभी ये लोग अपना जो भी अपनी जमीन पे प्रोड्यूस करते थे, खेतों में प्रोड्यूस करते थे, वो भी करते रहेंगे। तो देखिए अभी कितना फायदा हुआ। पहले क्या था, पांच के पांचों लोग एक ही जमीन पे काम कर रहे थे, इसका कोई रिजल्ट नहीं था, कोई आउटपुट नहीं था। अभी क्या हुआ, दो लोग किसी और जमीन पे काम करने चले गए, दो लोग फैक्ट्री में काम करने चले गए, तो आपके पास क्या आने लगा, एक्स्ट्रा पैसा आने लगा, एक्स्ट्रा इनकम आने लगी। एज अ रिजल्ट आपका खेत भी मैनेज हो रहा है, प्लस आपकी फैमिली की इनकम भी बढ़ गई, ठीक है। चलिए, तो इससे हमने क्या कंक्लूड किया कि लक्ष्मी जैसे लाखों किसान हैं हमारे देश के अंदर जिनका सेम हालात है, ठीक है। अगर इनमें से कुछ को किसी और सेक्टर के अंदर जॉब दे दी जाए तो इनका एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हेल्प सफर नहीं करेगा, ठीक है। डेफिनेट सी बात है, लक्ष्मी जैसे लाखों छोटे किसान हैं जिनके परिवार वाले, पूरे के पूरे परिवार वाले अपने ही खेत में काम कर रहे हैं और उनका आउटपुट उससे नहीं बढ़ रहा। अगर इनमें से कुछ लोगों को निकाल करके अदर सेक्टर्स में शिफ्ट कर दिया जाए तो इससे इनका एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन इनका जो फैमिली का इनकम है बेटा वो डेफिनेट सी बात है बढ़ जाएगा। तो इनकम ऑफ द फैमिली जो है यहाँ पे बढ़ जाएगी, ठीक है। और इससे आप कह सकते हो कि इनकी सिचुएशन भी थोड़ी बेहतर हो जाएगी। अच्छा, अब अगर आप अर्बन एरियाज की बात करें तो अर्बन एरियाज के अंदर भी आपको अंडर एम्प्लॉयमेंट वाले सिचुएशन देखने को मिलते हैं। ये तो हमने रूरल एरियाज की बात की लक्ष्मी वाले एग्जांपल में। अब शहरों के अंदर एक इस फॉर्म में देखता है, देखिए बहुत सारे कैजुअल वर्कर्स हैं। कैजुअल वर्कर्स मतलब जो आपके डेली बेसिस वाले वर्कर्स हैं। आपने कई बार देखा होगा आपके स्कूल के बाहर जो है ना, कई बार अंकल ठेले पे कंपट बेचते हैं, भेलपूरी बेचते हैं, कई बार पानी के बताशे बेचते हैं। तो ये सब वो लोग हैं जो रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं, ठीक है। इनका फिक्स इनकम नहीं है। हो सकता है आज खड़े हो अंकल भेलपूरी वाले, कल नहीं खड़े हो। आज हो सकता है बच्चे आए हो ना नहीं आए हो। अगर आपके स्कूल की छुट्टी हो गई तब तो इनका बिजनेस बिल्कुल ही खराब हो गया। तो ऐसे लोगों को हम कैजुअल वर्कर्स कहते हैं, ठीक है, जो डेली बेसिस पे काम करते हैं और डेली बेसिस पे कमाते हैं, ठीक है। नाउ अगर आप देखोगे तो या तो ये पेंटर हो सकते हैं, प्लम्बर हो सकते हैं, रिपेयर काम करने वाले लोग हो सकते हैं, रिक्शा चलाने वाले लोग हो सकते हैं। ये सारे लोग क्या हैं बच्चे, ये लोग रोज काम नहीं कर रहे, ये लोग तब काम कर रहे हैं जब इनको काम मिल रहा है। अब मान लीजिए किसी कॉलोनी के अंदर दस रिक्शे वाले खड़े हैं, अब दस के दस रिक्शे वालों को तो सवारी नहीं मिलेगी ना, डेफिनेट सी बात है, दस रिक्शे वालों में से हो सकता है दो को सवारी मिले, बाकी को ना मिले, हो सकता है एक को मिले, बाकियों को ना मिले। तो इनका जॉब फिक्स नहीं है यार, इनको जब काम आएगा तब ये काम करेंगे। तो अगर इनको रेगुलर एम्प्लॉयमेंट दे दी जाए तो शायद इनकी कहानी बेहतर हो जाएगी। तो अगर आप देखोगे बेचारे रिक्शे वाले के पास सवारी नहीं तो पूरा दिन बैठा रहेगा, उसके पास कोई काम ही नहीं है। तो ऐसे केस में अपना पोटेंशियल वो यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहा है ना, उसके पास पोटेंशियल है, टैलेंट है पैसा कमाने का, लेकिन वो नहीं कर पा रहा। क्यों? क्योंकि उसके पास जॉब अवेलेबल ही नहीं है। तो ऐसे केसेस में कहा जा सकता है कि वो रिक्शा वाले भैया अंडर एम्प्लॉयड है, है ना। देखने में तो लग रहा है कि रिक्शा चला रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं, बट एक्चुअली वो नहीं कमा पा रहे, क्योंकि वो तभी कमा पाएंगे जब सवारी उनके पास आएगी, जब लोग उनके पास आएंगे, बैठेंगे, रिक्शे में कहीं जाएंगे, तभी वो पैसे कमा पाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए। तो अगर आप देखोगे सिमिलरली बहुत सारे और भी ऐसे लोग होते हैं, है ना, जैसे आपके स्ट्रीट वेंडर्स हो गए, सब्जी बेचने वाले भैया हो गए, फल बेचने वाले भैया हो गए, है ना, जहां पे कुछ ना कुछ ये लोग बच्चे सेल कर रहे हैं। तो हो सकता है यार पूरे दिन ये लोग इधर से उधर भटकते रहे, लेकिन पैसे बहुत कम कमाए। अब सब्जी बेचने वाले भैया यार, अगर सब्जी उनकी बिकेगी यार, अच्छी सब्जी बिकेगी तभी तो उनको पैसे मिलेंगे, अगर नहीं बिकेगी तो यार उनकी सब्जी बेकार हो जाएगी, पैसे भी नहीं मिलेंगे। तो ये वो लोग हैं जो दिन भर काम करते हैं, दिन भर दिहाड़ी करते हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है, तो ऐसे लोग अंडर एम्प्लॉयड है, because इनका जो पैसे का इनकम है, जो इनका एम्प्लॉयमेंट है, वो इस बात पर डिपेंड करता है कि इनका जो सामान है खरीदा जाएगा या नहीं खरीदा जाएगा। जब तक नहीं खरीदा जाएगा तब तक ये लोग खाली बैठे हुए हैं, ठीक है ना। ये इसलिए काम कर रहे हैं because इनके पास कोई और बेटर अपॉर्चुनिटीज नहीं है। अगर बेटर अपॉर्चुनिटीज होती तो शायद ये कुछ और काम कर लेते। अब देखो, अब अगर हम बात करें तो एम्प्लॉयमेंट को कैसे क्रिएट किया जा सकता है। देखिए question तीन नंबर में आने का चांसेस बहुत ज्यादा है कि how to create more employment. अब ऐसे क्या तरीके हैं जिससे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। देखिए नंबर वन, एम्प्लॉयमेंट दिया जा सकता है लोगों को बाय प्रमोटिंग और लोकेटिंग द इंडस्ट्रीज, ठीक है। अब देखिए बहुत सिंपल सी बात है, सरकार को बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। आपको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा कि गांव में ऐसे कौन से छोटे-छोटे बिजनेस स्टार्ट किए जाएं जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग कनेक्ट हो पाए, ठीक है। अब गांव के अंदर हो सकते हैं, छोटे-छोटे, अ, शहरों के अंदर हो सकते हैं, कि ऐसे कौन से इंडस्ट्रीज को आप स्टार्ट करो, ऐसे कौन सी फैक्ट्री आप स्टार्ट करो जिसमें लोगों को रोजगार मिल पाए। हाँ, बहुत सिंपल है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ नोएडा का एग्जाम्पल देता हूँ। तो नोएडा के अंदर जहां पे एक इंडस्ट्रियल सेक्टर है आपका सेक्टर 64, 67, 68, तो यहाँ पे बहुत सारे ना गारमेंट फैक्ट्रीज हैं जहां पे कपड़ा बनाया जाता है, ठीक है। अब अगर आप देखोगे इस कपड़ा शाम के टाइम जब कभी अगर मैं निकल जाता हूं गलती से, तो यहाँ पे इतने सारे लोग, इतने सारे वर्कर्स छूटते हैं यार जो काम कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक बड़ा बढ़िया तरीका है। तो आप गांव के अंदर क्या कर सकते हैं, गांव के अंदर let's say हमने पापड़ बनाने की कोई फैक्ट्री स्टार्ट कर दी। अब पापड़ बनाना यार डेफिनेट सी बात है गांव के अंदर काफी सारे लोगों को आता भी है, नॉर्मल चीज है।
तो उसमें काफी सारे लोग एम्प्लॉय हो पाएंगे। अगर आप देखोगे तो लोगों के पास एक फिक्स इनकम भी आएगी और लोगों को रोजगार भी मिलेगा, ठीक है। तो अभी मान लीजिए कि कोई ऐसा किसान है, छोटा किसान जिसके घर में पांच लोग हैं, छह लोग हैं, तो उसका उसका पास जमीन भी बहुत छोटी सी है। अभी क्या है, उसके घर के लोग जाकर के इस पापड़ बनाने वाली फैक्ट्री में काम कर सकते हैं, तो किसान की इनकम भी इंक्रीज होगी यहां से, ठीक है। तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि यार गांव के अंदर ऐसी कौन सी इंडस्ट्रीज ओपन की जाए, लोकेट की जाए, जिससे कि यार लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल सके, ठीक है ना। हर एक स्टेट या रीजन के पास ना कुछ ना कुछ पोटेंशियल होता है अभी यहाँ पे कि वो अपने स्टेट की इनकम बढ़ा सकते हैं किसी भी थ्रू, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे भारत के जो पहाड़ी इलाके, वहां पे टूरिज्म एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो टूरिज्म उन स्टेट्स का एक तरीके से कह सकते हैं बहुत बड़ा पावर फैक्टर है। हिमाचल चले आइए, उत्तराखंड चले आइए, तो वहां की सरकार क्या कर सकती है कि नए नए टूरिस्ट स्पॉट्स बना सकती है, इससे ज्यादा टूरिस्ट अट्रैक्ट हो। उन टूरिस्ट स्पॉट्स पे लोकल लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे सकती है। एक लोकल हैंडीक्राफ्ट बाजार बना सकती है जहां पे लोकल लोग अपना सामान बना करके बेचें। और आपको पता है कि टूरिस्ट को ये सब चीजें खरीदने में बहुत मजा आता है, है ना। तो डेफिनेटली बात है सरकार जो है इसके थ्रू लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सकती है। तो आपको डिफाइन करना पड़ेगा, हर एक स्टेट को फाइंड आउट करना पड़ेगा कि उनका स्पेशलिटी क्या है, है ना, और उसको डेवलप अगर आप करोगे तो डेफिनेट सी बात है लोकल लोगों को रोजगार भी मिलेगा और उनकी इनकम भी बढ़ेगी। अच्छा, अब अगर हम बात करें कैसे किया जा सकता है, टूरिज्म के थ्रू, क्राफ्ट इंडस्ट्रीज के थ्रू, या फिर आप देखेंगे कि for example Bangalore is a very good example IT का, कि बैंगलोर के अंदर क्या किया गया, आपने नई नई आईटी कंपनीज खोली। अब उन आईटी कंपनीज में जो काम करने के लिए जो ग्रेजुएट लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वो दूर दराज से आ रहे हैं, तो वहां पे क्या हुआ, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ। Hyderabad is a very good example, Delhi NCR एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। नोएडा को देखिए आप, डेवलप किया गया, नोएडा क्या था, जंगल था, अब इसको डेवलप किया गया एज अ हब। कैसा हब, ताकि यहाँ पे आईटी कंपनीज भी आए, यहाँ पे इंडस्ट्रीज भी आए। तो इंडस्ट्रीज आई, आईटी कंपनीज आई, तो इसका रिजल्ट क्या हुआ यार कि बहुत सारे लोगों को रोजगार मिला। अभी भारत के कई सारे हिस्सों से लोग यहां काम करने आते हैं। गुड़गांव आप देखिए कैसा डेवलप किया गया कि वहां पे कितनी सारी आईटी कंपनीज है और उस आईटी कंपनीज में काम करने वाले बहुत सारे पढ़े लिखे लोग हैं। तो बच्चे यही चीज इंपॉर्टेंट है कि आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आपके स्टेट, आपके रीजन का स्पेशलिटी क्या है और उसके रिस्पेक्ट में आप इंडस्ट्रीज लगाइए, नई नई जॉब्स लेकर के आइए, तो डेफिनेट सी बात है लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों का इनकम भी बढ़ेगा, ठीक है ना। अच्छा, एक स्टडी जो है नीति आयोग ने, नीति आयोग को पहले इसको प्लानिंग कमीशन कहते थे हम लोग, तो नीति आयोग ने एक स्टडी किया था जो ये कहता है कि इनफैक्ट 20 लाख जॉब्स क्रिएट किए जा सकते हैं एजुकेशन सेक्टर के अंदर। अब देखिए सरकार अगर ज्यादा ज्यादा स्कूल खोले, ठीक है, सरकार गवर्नमेंट अच्छे गवर्नमेंट स्कूल खोले, तो स्कूल्स के अंदर आपको टीचर की जरूरत है, टीचर के साथ साथ हेल्पिंग स्टाफ की जरूरत है। आपका पियून हो गए, ऑफिस बॉय हो गए, है ना, आपकी आंटी हो गई जो साफ सफाई मेंटेन करती हैं। तो अगर ज्यादा स्कूल्स ओपन किए जा रहे हैं तो आप देखो कितने सारे लोगों को यहाँ पे जॉब मिल सकती है। तो नीति आयोग कहता है कि अगर ऐसा किया जाए तो करीब 20 लाख जॉब्स क्रिएट किए जा सकते हैं एजुकेशन सेक्टर के अंदर ही। तो बच्चे यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने के मल्टीपल साधन हैं, आप ये चारों पॉइंट्स लिख करके आ सकते हैं अपने स्कूल पेपर में।
चलिए अब फॉर एग्जांपल एक बड़ा जबरदस्त स्टेप उठाया गया था जिसको आप एमजी नरेगा या फिर Mahatma Gandhi national rural guarantee, national rural employment guarantee act के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग राइट टू वर्क भी कहते हैं, ठीक है। कई बार इसको राइट टू वर्क भी कहा जाता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में नरेगा था, फिर इसका नाम बदल के एमजी नरेगा कर दिया गया। तो इसको लॉन्च किया गया था 2005 के अंदर, कितने जिलों में? स्टार्टिंग में 625 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ये प्रोग्राम था। अब इसके अंदर क्या था, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोगों को 100 दिन का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करेंगे, 100 दिन का रोजगार प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। और अगर हम नहीं प्रोवाइड कर पाए तो उतने दिन के हिसाब से जो डेली वेजेस बनते हैं उतना हम आपको पैसा दे देंगे, ठीक है। तो मान लीजिए एक दिन की दिहाड़ी अगर 100 रुपए है तो यहाँ सरकार क्या करेगी, 100 इंटू 100 मल्टीप्लाई कर लो, तो जितना भी पैसा बन रहा है वो लोगों को दे देगी अगर एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पाई तो। इसको कहते हैं राइट टू वर्क या फिर एमजी नरेगा। तो उसमें क्या किया जा रहा है बच्चे, एक लॉ लाया गया है यहाँ पे, इसको आप कहते हैं राइट टू वर्क। 625 डिस्ट्रिक्ट्स में इंडिया के इंप्लीमेंट किया गया। इसको हम कहते हैं Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ठीक है। तो इसके अंडर क्या था, एमजी नरेगा के अंडर क्या था बच्चों, कि जितने भी एलिजिबल हैं, है ना, जो काम की नीड में जिनको काम चाहिए, खासकर रूरल एरियाज के अंदर, उनको 100 दिन का रोजगार गारंटीड दिया जाएगा। 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट इनको गारंटी दिया जाएगा। और अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पाती है, रोजगार नहीं दे पाती है, तो इसके एवरेज में गवर्नमेंट उसको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देगी। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मतलब बेरोजगारी भत्ता। तो सरकार अगर 100 दिन का रोजगार नहीं दे पाती है तो लगभग उतना ही एवरेज में आपको पैसा देगी, ठीक है, जिससे आप कुछ बढ़िया कर सको। डन, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं एमजी नरेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, श्योर शॉट exam में question आना ही आना है एमजी नरेगा, तो प्लीज इसको नोट डाउन बढ़िया से कर लेना, ठीक है। चलिए अब अगर हम बात करें, एक बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जांपल हमारे सामने आता है कांताबेन का। कांताबेन कौन है यार? कांता और कमल, दो बड़े मस्त हम लोग यहाँ पे केस स्टडीज पढ़ते हैं। चलो आओ फटाफट से। तो कांता और कमल की बात की जाए तो कांता एक ऑफिस में काम करती है जिसका टाइमिंग है साढ़े नौ से साढ़े पांच, ठीक है। और इनकी सैलरी आती है हर महीने के एंड में रेगुलरली। सैलरी के अलावा इनको कई बार प्रोविडेंट फंड दिया जाता है। देखिए प्रोविडेंट फंड क्या होता है, जैसे मेरी सैलरी से भी ना पीएफ कटता है। अभी पीएफ क्या होता है बच्चे, पीएफ ऑफिस में जो कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन उसमें जमा होता जाता है, और जब आप कभी अपना एम्प्लॉयमेंट छोड़ते हो तो जो आप जमा पैसा है वो आपको मिल जाता है, जो आपके बहुत काम आ सकता है, ठीक है। तो पीएफ को हम कहते हैं प्रोविडेंट फंड। तो जो भी प्रॉपर कंपनी होगी, प्रॉपर सेक्टर होगा, वहां पे आपको पीएफ कटता हुआ दिखेगा, जैसे हमारी कांता जी का कटता है, ठीक है ना। As per the rules by the government इनको मेडिकल अलाउंस भी मिलता है, मेडिकल बेनिफिट भी मिलता है। कांता इनफैक्ट जो है ना संडे को ऑफिस नहीं जाती, because Sunday को इनकी पेड हॉलीडे, पेड छुट्टी है, ठीक है। तो जब ये इन्होंने जॉब ऑफर ज्वाइन किया था, जब इन्होंने जॉब ज्वाइन किया था, तो इनको प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेटर लिखा मिला था जिसमें इनके काम के टर्म्स एंड कंडीशंस थे। जैसे मेरे को जब मैंने फिजिक्स वाला ज्वाइन किया तो मेरे को प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेटर मिला, मेरे को ऑफर लेटर मिला जिसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशंस थे। मुझे देखो अगर हम बात करें तो ऑन एन एवरेज दो छुट्टियां हर मंथ आती हैं, ठीक है, ऑन एन एवरेज। वो आपके ऊपर है कि आप लेते हो कि नहीं लेते हो, बट छुट्टियां देती है कंपनी अपने साइड से, इसको आप पेड हॉलीडे कह सकते हैं, ठीक है।
तो जितने भी आपके ऐसे जो कंपनीज होते हैं, रजिस्टर्ड कंपनीज, प्रॉपर कंपनीज, वो सरकार के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ऐसे कंपनीज को आप कह सकते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर, जहां पे सब चीजें फॉलो की जा रही हैं, प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ठीक है। अब अगर हम बात करें कमल के, कमल जो है कांता का पड़ोसी है, ये डेली वेज लेबरर है, ठीक है। इसकी सब्जी की दुकान है, ये सब्जी की दुकान में साढ़े सात बजे चला जाता है और रात के आठ साढ़े आठ बजे तक काम करता है, ठीक है। इसको कोई अलाउंस नहीं मिलता, जो भी इसको दिहाड़ी मिलती है बस वही इसकी है, सब्जी की दुकान में काम करता है, ठीक है, डन। अच्छा, इसको कोई पेड हॉलीडेज नहीं मिलते, है ना। इस फैक्ट अगर आप देखोगे इसको छुट्टी भी नहीं मिलती, अगर छुट्टी ले लेगा तो उसके पैसे काट लिए जाते हैं, ठीक है। चलो, इनफैक्ट इसके पास कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं और कभी भी इसको अपने एम्प्लॉयर द्वारा निकाला जा सकता है। तो इस केस में हमने क्या देखा कि यहाँ पे कोई भी ऑर्गेनाइज चीज नहीं है। यहाँ पे बेचारा जो कमल है, इसके पास ना जॉब सिक्योरिटी है, ना इसके पास फिक्स सैलरी है, ना इसको कोई छुट्टियां मिल रही है। अगर नहीं आएगा दुकान पे तो उसके पैसे काट लिए जाएंगे और कभी भी इसका मालिक इसको लात मार के जॉब से बाहर कर सकता है। तो ये कहा जा सकता है जो कमल वर्क कर रहा है जिस इलाके में, उसको हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो कई बार ये question उठता है कि सर ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज में डिफरेंस क्या होता है। देखिए, ऑर्गेनाइज सेक्टर वो होता है जहां पे टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट फिक्स होते हैं, लोगों को पता होता है कि आपको क्या काम करना है, प्रॉपर टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है रजिस्टर्ड बाय द गवर्नमेंट है, उसको हर एक रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करना है। फॉर एग्जांपल आपका मिनिमम वेजेस एक्ट हो गया कि एटलीस्ट जो नेचर ऑफ जो आप काम कर रहे हो उसके लिए मिनिमम आपको पेमेंट दिया जाएगा, ठीक है। ग्रेचुटी हो गया, जब आप किसी कंपनी के साथ पांच छह साल तक काम कर लेते हो तो एक अलग तरीके का पैसा मिलता है, बेनिफिट मिलता है, उसको ग्रेचुटी कहते हैं, है ना। तो ये सारे तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशंस आपका ऑर्गेनाइज सेक्टर फॉलो करता है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे जॉब सिक्योरिटी, यानी फिक्स जॉब है आपका, जॉब रेगुलर है, ऐसा नहीं कि आज आना कल नहीं आना है, ठीक है। Fix number of working hours है, आठ घंटे की जॉब, नौ घंटे की जॉब, राइट। इनफैक्ट अगर लोग ओवर टाइम करते हैं, जरूरत से ज्यादा काम करते हैं, तो कई बार उनको उसके लिए भी पे किया जाता है, पैसे दिए जाते हैं। अनऑर्गेनाइज की बात करोगे तो अनऑर्गेनाइज बच्चे स्मॉल और स्कैटर्ड यूनिट्स हैं, यानी आपका पड़ोस की दुकान हो गई, चाय वाले का ठेला हो गया, आपके बगल में जो पकौड़ी वाला लगा रहा है, चाट वाला लगा रहा है, ठीक है, सब्जी वाले भैया हैं, ठीक है, आयरन करने वाले भैया हैं, ये सब अनऑर्गेनाइज का पार्ट है, ठीक है। इनको कोई रूल्स एंड रेगुलेशन यहाँ पे कंट्रोल नहीं करे, सरकार इनको कंट्रोल नहीं करती, कोई रूल्स एंड रेगुलेशन से फॉलो नहीं करते, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे ये रजिस्टर्ड भी नहीं होते सरकारों के साथ। सरकार जो बगल में आपके छोले भटूरे बेच रहे हैं ना भैया, वो रजिस्टर्ड नहीं है सरकार के साथ, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो सारे लॉज एंड रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे। तो वो एक बड़ा अच्छा एग्जांपल है आपके अनऑर्गेनाइज सेक्टर का। जॉब्स यहाँ पे काफी लो पेड है और रेगुलर भी नहीं है। यानी आप मान लीजिए कि आपके बगल में जो कुलचे फ्रॉम छोटू है, यानी केएफसी है, ठीक है, जहाँ पे छोले कुलचे बिक रहे हैं, तो उसके यहाँ काम करने वाले बंदे का कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है। जब उसके ठेले वाले को लगेगा यार ये बंदा सही से काम नहीं कर रहा है, तो उसको बाहर भगा देगा, कहेगा भाई काम कर तू कल से मत आना, ठीक है। ऐसा नहीं कि प्रॉपर आपको रीजन दे क्यों निकाल रहे हैं, सैलरी दे, ये सब कुछ नहीं है, ठीक है। जब मन आएगा तब लात मार के बाहर कर देगा, कोई फिक्स पेमेंट नहीं है। जितने दिन बच्चा काम करने आएगा, जितने दिन वो लड़का काम करने आएगा, उतने दिन का उसको पैसा मिलेगा, जिस दिन छुट्टी मारेगा उस दिन का पैसा कट जाएगा। जैसे काम वाली आंटी, काम वाली आंटी के साथ भी यही होता है, उनका कोई फिक्स सैलरी थोड़ी है, वो मतलब अपने काम के हिसाब से पैसा लेती है। अब मान लीजिए किसी दिन नहीं आई तो उस दिन के हिसाब से जो है उनका पैसा भी काट लिया जाता है कई बार। तो ये बच्चे एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है आपके अनऑर्गेनाइज सेक्टर का। डन।
अब अगर आप देखोगे यहाँ पे वर्कर्स के पास जॉब सिक्योरिटी होती है, यानी उनको पता होता है कि लगभग इतने समय तक उनका जॉब रहने वाला है, राइट बच्चों। बट यहाँ पे कोई भी जॉब सिक्योरिटी नहीं हो सकती, है ना, कोई भी जॉब सिक्योरिटी नहीं होती। एम्प्लॉयर कभी भी कह सकता है कि आपको जॉब से निकाला जा रहा है, ठीक है, डन। अगर आप देखोगे वर्किंग ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने वाले लोगों को बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे पेड लीव्स हो गई, प्रोविडेंट फंड हो गया, है ना। कई बार ऐसा भी होता है कि पेड हॉलीडेज आपको दिए जाते हैं, ऐसे बहुत सारे चीजें होती हैं। फॉर एग्जांपल pw की बात करो, आपने कई बार यूट्यूब पे देखा होगा हम लोग मस्त डांस कर रहे होते हैं, एक्टिविटीज हो रही होती हैं, कई बार गेम्स कर रहे होते हैं, है ना। इनफैक्ट आज भी गेम शो है, हम लोग pw मतलब मस्त अभी गेम शो हुआ है pw फाउंडेशन चैनल के ऊपर, आपने देखा होगा। तो ऐसी कई सारी चीजें हम लोग एक्टिविटीज वगैरह करते रहते हैं, ठीक है। तो ये वो बेनिफिट्स हैं जो आपको सैलरी के अलावा दिए जा रहे हैं। कई बार आउटिंग्स होती हैं, पार्टीज होती हैं, तो ये सारी चीजें ना ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट है, ठीक है। बट अनऑर्गेनाइज में ऐसा कुछ नहीं होता है, कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं है, कोई पेड लीव नहीं, कोई सिक लीव नहीं। आप बीमार हो गए तो भी आपको काम करने आना है, ठीक है, आपको कोई पेड लीव नहीं जा रही, आप एक दिन भी काम करने नहीं आओगे आपको छुट्टी काट ली जाएगी, आपसे ओवर टाइम करवाया जाएगा, उसका कोई पैसा नहीं दिया जाएगा। ये सब किसके फीचर्स हैं? अनऑर्गेनाइज सेक्टर के, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे लोगों को ऑर्गेनाइज में मेडिकल बेनिफिट्स मिलते हैं, है ना। इनफैक्ट अगर फैक्ट्री में कोई बंदा काम कर रहा है तो फैक्ट्री मालिक को इंश्योर करना पड़ेगा कि साफ सुथरा पीने का ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल हो, साफ सुथरा एनवायरमेंट अवेलेबल हो काम करने के लिए। जब रिटायर होते हैं वर्कर्स तो उनको पेंशन दी जाती है। पेंशन क्या होता है बच्चे? जब आप रिटायर हो जाते हो ना, आपका काम काज खत्म हो जाता है, तब कंपनी आपको सर्वाइव करने के लिए, आपके अच्छे काम के लिए आपको एक एक्स्ट्रा पेमेंट देती है, है ना, जो आपके आगे काम आए, जिसको आप पेंशन कहते हो। गवर्नमेंट के अंदर ज्यादा होता है, प्राइवेट में तो ऐसा कम ही होता है ये चीज, ठीक है। गवर्नमेंट के अंदर तो आपको पेंशन मिलती ही मिलती है, बट प्राइवेट सेक्टर्स में बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगा कि पेंशन मिलती है। कुछ केसेस में हो सकता है बट सब में नहीं होता। बट अगर हम बात करें अनऑर्गेनाइज सेक्टर की तो यहाँ पे ऐसा कोई भी प्रोविजन या कोई भी ऐसी फैसिलिटी नहीं दी जाती है, ठीक है। तो एक question आता है आपका पांच मार्क्स के अंदर, फाइव मार्क्स के अंदर, याद रखिएगा फाइव मार्क्स का question है अनऑर्गेनाइज्ड और ऑर्गेनाइज सेक्टर्स के बीच में डिफरेंशिएशन, ठीक है। ये हम नेचर ऑफ वर्क के बीच पे कर रहे हैं, डन। अच्छा, अब सवाल उठता है कि यार आप अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स को प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हो मार्केट के अंदर, बिकॉज इनके साथ इतना मतलब आप कह सकते हैं इतना धोखाधड़ी किया जा रहा है। अब यहाँ पे सरकार यहाँ पे इंटरवीन कर सकती है। देखिए सरकार को क्या करना चाहिए, नंबर वन, इनको जो मिनिमम वेजेस है, मिनिमम दिहाड़ी का रेट फिक्स कर देना चाहिए और वर्किंग आवर्स को भी फिक्स कर देना चाहिए, इससे ज्यादा ये लोग काम नहीं करवा सकते। सरकार यहाँ पे सस्ता लोन प्रोवाइड कर सकती है ताकि लोग अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकें और ऐसे अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स पे डिपेंड ना हो, ठीक है। फिर सरकार जो है बेसिक फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सकती है सस्ते दामों पे, जैसे एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, फूड हो गया इन वर्कर्स को, ताकि बच्चे इनके बच्चे जो है अच्छी पढ़ाई कर सकें, अच्छा खाना खा सकें, है ना, अफोर्डेबल दामों पे इन चीजों का लाभ उठा सकें, जिससे इनके बच्चों को सेम काम करने की जरूरत ना पड़े और वो कुछ बेहतर कर पाए, राइट ना। गवर्नमेंट जो है कुछ नए लॉज बना सकती है, जैसे फॉर एग्जांपल ओवर टाइम के रिगार्डिंग लॉज, पेड लीव के रिगार्डिंग लॉज ना, सिकनेस के रिगार्डिंग कुछ लॉज बनाना। अभी जैसे अगर आप देखोगे जो मोदी गवर्नमेंट का एक बड़ा जबरदस्त अचीवमेंट ये भी था कि मतलब एक लॉ आया था कुछ टाइम पहले कि जो अनऑर्गेनाइज्ड इलाके हैं, सेक्टर्स हैं, उसमें भी अभी वर्कर्स को प्रोविडेंट फंड वगैरह प्रोवाइड करना पड़ेगा। रीजन क्या है कि यार प्रोविडेंट फंड एक तरीके से आपके फाइनेंशियल सिक्योरिटी बनाता है कि आपकी सैलरी से एक पैसा कट तो रहा है और कई कबार ऐसा भी होता है कि एम्प्लॉयर को भी उसमें कुछ कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, ठीक है, जिससे क्या होगा कि आपका एक सेट अमाउंट जमा होता जा रहा है, तो जब आपको जरूरत पड़ेगी आप उस अमाउंट को यूटिलाइज कर सकते हो। तो यहाँ सरकार ऐसे कुछ लॉज बना सकती है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स के अंदर ओवर टाइम पे लिमिट लगा दे, ओवर टाइम अगर किया जा रहा है तो उसका पैसा दिया जाए, पेड लीव्स को इंट्रोड्यूस कर दे, या फिर अगर समझ जाइए मान लीजिए कोई इंसान बीमार हो जाता है ना, तो उस वजह से छुट्टी इंसान को लेनी है तो उस छुट्टी को इंट्रोड्यूस कर दे। ऐसे कुछ अगर चीजें किया जाए तो हम कह सकते हैं कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स में भी वर्कर्स को बचाया जा सकता है, प्रोटेक्ट किया जा सकता है उनके राइट्स को। डन ना। अब अगर हम बात करें ओनरशिप की, तो देखिए ओनरशिप के बेसिस पे हम लोग क्या करते हैं, सेक्टर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। पहला पार्ट है हमारा पब्लिक सेक्टर और दूसरा है हमारा प्राइवेट सेक्टर। अगर पब्लिक सेक्टर की बात करें, पब्लिक का मतलब होता है गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है, यानी सरकारी सेक्टर। तो इसकी जितनी भी ओनरशिप है किसके पास है, सरकार के पास है। और प्राइवेट सेक्टर की बात करेंगे तो किसी भी इंडिविजुअल के पास इसकी ओनरशिप हो सकती है, ठीक है। तो पब्लिक सेक्टर में जो गवर्नमेंट है उसके पास मैक्सिमम सारी चीजों का एक्सेस है, यानी जितनी भी सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है वो गवर्नमेंट और की जा रही है, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल रेलवे हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, एक बड़ा इसका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है। नाउ इसका मेजर जो एम है, ऑब्जेक्टिव है, वो सिर्फ प्रॉफिट कमाना नहीं है, लेकिन लोगों का वेलफेयर करना भी है, लोगों का भलाई करना भी है। बिकॉज पब्लिक सेक्टर है यार ये, अगर लोगों का भलाई नहीं करोगे, लोगों का बेनिफिट नहीं करोगे तो फिर तो बेकार है। फॉर एग्जाम्पल रेलवेज, रेलवेज में आप देखोगे बड़े दूर दूर की डिस्टेंस की जो ट्रेन होती हैं उनका फेयर बहुत कम होता है, है ना। ये मैनेज की जा, रेलवे क्या है बच्चे, भारत का एक, एक तरीके से नेशनलाइज्ड है, है ना, यानी डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट इस पे जो है पूरा देखरेख कर रही है इसका। तो रेलवेज के अंदर कंफर्टेबल यानी लग्जरी सर्विसेज भी आती हैं, जो लोग अफोर्ड करना चाहें उसको पे करके यूज कर लें। फॉर एग्जांपल वंदे भारत, राजधानी टाइप की ट्रेन, और आपकी बेसिक ट्रेन भी चलती हैं जिसमें कम दामों के अंदर लोग सफर कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो सिंपल सा ऑब्जेक्टिव इसका यही है कि यहाँ पे पैसे तो कमाने हैं, बट पैसे कमाने के साथ साथ लोगों का भलाई करनी है, लोगों की वेलफेयर करनी है। तो ये आपका पब्लिक सेक्टर है, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर ऐसा नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में जितना भी आपका जितने भी सर्विसेज होती हैं, जितना भी आपका सामान होता है, एसेट्स होते हैं, ये सारे किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल के हाथ में होते हैं। फॉर एग्जांपल टाटा हो गया, रिलायंस हो गया। रिलायंस का मालिक कौन है भाई? अंबानी जी। तो रिलायंस के अंदर जितनी भी कंपनीज है उनका जितना भी प्रॉफिट है, जितना भी पैसा है, वो सारा का सारा किसके पास है? अंबानी के पास है, ठीक है। सॉर्टेड है भाई। चलिए, तो अगर आप देख सकते हो कंपनीज लाइक टाटा हो गया, टाटा आयरन स्टील हो गया, रिलायंस इंडस्ट्रीज हो गई, तो इनके मालिक कौन है यार? इनके मालिक कोई ना कोई प्राइवेट इंडिविजुअल है, यानी इनको सरकार ओन नहीं कर रही। यहाँ पे जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो हो रहे हैं वो इनके इंडिविजुअल जो ओनर्स हैं, जो मालिक हैं इनके, वो बना रहे हैं, ठीक है। जैसे अंबानी जी हो गए, हमारे टाटा जी हो गए, तो ये सब डिसाइड करेंगे कि इन कंपनीज के अंदर क्या होना है। अब इन कंपनीज का जो मेजर मोटिव है यार, वो प्रॉफिट्स को अर्न करना है, ठीक है। पब्लिक वेलफेयर की बात नहीं करती है, ये क्लियरली बात कर रही है प्रॉफिट्स की। ये आपको क्या करेंगी, अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, लेकिन उसके लिए आपसे अच्छा पैसा भी लेंगे। अब फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे कि आप नॉर्मल सरकारी दुकान से राशन खरीदिए तो कंपैरेटिवली सस्ता है, और वही अगर रिलायंस के स्मार्ट बाजार में जाइए, रिलायंस का जो बड़ा सा आउटलेट है उसमें जाके सामान खरीदेंगे तो आपको कंपैरेटिवली दाम ज्यादा मिलेगा, ठीक है। तो जो सरकार प्रोवाइड कर रही है वो सर्विसेज आपकी कंपैरेटिवली चीपर होंगी, क्योंकि वहां पे लोगों को प्रोवाइड करना है वो चीज, है ना।
लोगों की भलाई के लिए काम करना है, सिर्फ प्रॉफिट नहीं कमाना है। लेकिन प्राइवेट इंडिविजुअल्स आपको चॉइस तो बहुत देंगे, नो डाउट आपको बहुत सारे चॉइस देंगे, लेकिन जो पे कर पाएगा, जो पैसा खर्च कर पाएगा, वही इन प्रोडक्ट्स को अफोर्ड कर सकता है। तो यहाँ पे जो मोटिव वो सिर्फ प्रॉफिट्स कमाना है, और यहाँ पे मोटिव क्या है बच्चों, प्रॉफिट के साथ साथ लोगों का भलाई करना। तो ओनरशिप के बेसिस पे हमने सेक्टर्स को डिवाइड किया है पब्लिक और प्राइवेट में। आगे बात करते हैं फटाफट से ना। अब सरकार की कुछ जिम्मेदारियां हैं जो सरकार को निभानी चाहिए। क्या, फॉर एग्जाम्पल क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जैसे नंबर वन, गवर्नमेंट किससे पैसा कमाती है, टैक्सेस के थ्रू, ठीक है। और टैक्सेस के थ्रू क्या करती है बच्चे, और भी कई सारी सर्विसेज होती हैं जिसके थ्रू गवर्नमेंट पैसा कमाती है, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट कंपनीज हैं वो भी गवर्नमेंट को पैसा कमा के देती है, रेवेन्यू कमा के देती है। तो इस, इसको गवर्नमेंट क्या करती है, इसको गवर्नमेंट खर्च करती है अलग अलग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट को कई सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स करने होते हैं, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल ब्रिज बनवाने हैं, रोड्स बनवाने हैं, रेलवेज कंस्ट्रक्ट करवाने हैं, शिप्स के लिए हार्बर बनाने हैं जहां पे शिप्स आके रुकेंगी, है ना। इसके अलावा अगर आप देखोगे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना, इरिगेशन के लिए पानी प्रोवाइड करना, डैम्स बनाना, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा खर्चीली चीजें। तो ये सब करने का खर्चा कहां से आता है, ये सब करने का खर्चा आता है टैक्सेस से। और भी कई तरीके हैं जिससे गवर्नमेंट क्या करती है, पैसे कमाती है, और उस पैसे को इस्तेमाल कहां करती है, यहाँ पे कंट्री के, देश के डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, डन। और गवर्नमेंट का सिंपल सा ऑब्जेक्टिव यही है कि सारी फैसिलिटीज सबको अवेलेबल होनी चाहिए, राइट बच्चों। अगर आप देखोगे सरकार टोल टैक्स लेती है आपसे, तो टोल टैक्स का पैसा कहां खर्च किया जाता है, हाईवेज बनवाने में, आपके लिए नई रोड्स बनवाने में, अच्छे अच्छे फैसिलिटीज प्रोवाइड करने में, है ना। तभी तो भाई, नहीं तो सरकार पैसा कहां से लेके आएगी। अब अगर आप देखोगे कुछ ऐसी एक्टिविटीज हैं गवर्नमेंट की जिसको which the government has to support, है ना। सो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे कि कुछ ऐसे एक्टिविटीज होती हैं जिसको गवर्नमेंट का सपोर्ट करना जरूरी है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि जिससे आपका जो प्राइवेट सेक्टर है वो भी अपना प्रोडक्शन करता रहे, बिजनेस करता रहे। अब कई बार आप देखोगे गवर्नमेंट क्या है ना, प्राइवेट सेक्टर की मदद से भी कई प्रोजेक्ट्स लॉन्च करती है। अब फॉर एग्जांपल इसको आप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कह सकते हैं। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं नोएडा अथॉरिटी का। नोएडा अथॉरिटी एक सरकारी अथॉरिटी है, तो यहाँ पे अगर आप नोएडा अथॉरिटी की बात करो तो एचसीएल के साथ मिलकर के, एचसीएल एक प्राइवेट कंपनी है, ये कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स रन करती है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स रन करती है जिससे सिटी जो है आपका बहुत बढ़िया रहे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल सकते हैं जहां पे सरकार जो है प्राइवेट इंटरप्राइजेस के साथ मिलकर के कोई काम करेगी। क्यों? कभी कभार ऐसा होता है किसी प्रोजेक्ट में बहुत खर्चा लगता है जो पूरा खर्चा सरकार बेयर नहीं कर सकती, तो वहां पे सरकार ना कई बार प्राइवेट के मदद लेती है और लोग मिल करके कई सारे प्रोजेक्ट्स को लॉन्च करते हैं। डन। इनफैक्ट अगर आप देखोगे गवर्नमेंट भारत के अंदर क्या करती है, गेहूं चावल खरीदती है किससे, फार्मर से एक फेयर प्राइस पे, राइट। और उसके बाद जो है इसको कम दामों पे जो है कंज्यूमर्स को बेच देती है अपनी राशन की दुकानों द्वारा। इन तरीके से क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे सरकार फार्मर्स को भी सपोर्ट कर रही है और लोगों को भी। अब देखिए खासकर सरकार क्या करती है कि ऐसे स्टेट्स के अंदर जहां पे गेहूं चावल का खेती काफी ज्यादा है, तो सरकार क्या करती है, वहां को फार्मर को बोलती है कि हम एक काम करते हैं, हम आपसे बाय कर लेते हैं। अब फार्मर को एश्योर्ड हो गया कि एटलीस्ट उसका सामान बर्बाद नहीं जा रहा, कहीं तो बिकेगा, सरकार तो खरीद रही। तो सरकार इससे क्या करी, फार्मर से जब खरीद रही है तो फार्मर को भी सपोर्ट मिल रहा है, प्लस बहुत सारे गरीब लोग हैं जो महंगा खाना अफोर्ड नहीं कर सकते, तो सरकार क्या करती है ऐसे लोगों के लिए अपनी राशन की दुकानों के थ्रू एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट या फिर बहुत कम दामों पर राशन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है, जिससे क्या होता है लोग भी बेनिफिट हो जाते हैं और हमारे किसान भी बेनिफिट हो जाते हैं। तो ये क्या है बच्चे, ये सरकार की एक जिम्मेदारी है। अब अगर आप देखेंगे कि प्रॉपर स्कूल्स को लर्न करना, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना, प्रॉपर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को डिजाइन करना, ये सारी फैसिलिटीज भी किसकी जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की। हालांकि इसमें गवर्नमेंट थोड़ी सी थोड़ी सी कंपैरेटिवली वीक है, नो डाउट गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बहुत सही होते हैं यार, एम्स की बात कर लीजिए, सफदरजंग की बात कर लीजिए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसके अंदर जो फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा रही है उसमें मारामारी बहुत है, बिकॉज लोग जो है बहुत ज्यादा है वहां पे, बट जो उसके हिसाब से फैसिलिटीज हैं कंपैरेटिवली कम है। तो इनको प्रोवाइड करना, कुछ अच्छे गवर्नमेंट स्कूल्स को ओपन करना, ये सब जिम्मेदारी भी किसका है यार, सरकार का है भाई, है ना। तो गवर्नमेंट को इस बात पे भी ध्यान देने की जरूरत है कि यार ह्यूमन डेवलपमेंट होना चाहिए। For example proper safe drinking water, है ना, अगर साफ सुथरा पानी अवेलेबल नहीं होगा लोगों को बीमारियां होंगी। हाउसिंग फैसिलिटीज होनी चाहिए खासकर गरीब लोगों के लिए, ठीक है, प्रॉपर फूड मिलना चाहिए लोगों को, और साथ ही साथ जो सबसे गरीब से भी गरीब लोग हैं उनका ध्यान रखना बहुत जरूरी है, ठीक है, डन बच्चों, ठीक है। चले तो अगर हम देखेंगे तो सरकार की कई सारी जिम्मेदारियां हैं। पहली जिम्मेदारी, हमने कई सारी जिम्मेदारियां डिस्कस की। इसके अलावा सरकार की यह भी जिम्मेदारी है कि लोगों को साफ सुथरा एनवायरनमेंट मिले, साफ सुथरा पानी मिले, जो एकदम बहुत ज्यादा गरीब लोग हैं उनके, अ, रहने के लिए, उनके खाने के लिए कुछ बेहतर अरेंजमेंट्स किए जाएं, ठीक है, जिससे सारे लोग यहाँ पे बेनिफिट करें, सारे लोग बेटा यहाँ पे डेवलप करें। और इनफैक्ट जो सबसे ज्यादा इग्नोर्ड रीजन है देश के, उनका ध्यान रखना भी गवर्नमेंट की ही जिम्मेदारी है, ठीक है। तो ये कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द गवर्नमेंट है जिसपे question कभी ना कभी लॉन्ग पे आ जाता है, तो आप ये सारे पॉइंट्स उसमें लिख करके आ सकते हैं, राइट। तो बच्चों अभी तक हमने क्या सीखा, अभी तक हमने बहुत सारी बातें की, हमने बात की किस तरीके से इकोनॉमिक एक्टिविटीज काम करती है, किस तरीके से हम सेक्टर्स को डिवाइड करते हैं, GDP क्या होता है, हमने बात किया बच्चे किस तरीके से Tertiary Sector का इंपॉर्टेंस ग्रो किया है, है ना, फिर Tertiary Sector एम्प्लॉयमेंट क्यों नहीं प्रोवाइड कर पा रहा है, एम्प्लॉयमेंट एग्रीकल्चर में क्यों ज्यादा है। फिर हमने बात किया लक्ष्मी जी का, हमने देखा कि किस तरीके से अंडर एम्प्लॉयमेंट का केस काफी ज्यादा है। फिर हम ये भी देखते हैं बच्चों की आप क्या कर सकते हैं एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने के लिए। फिर हमने बात की यहाँ पे कि, अ, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स को बचाया कैसे जा सकता है, अनऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज में डिफरेंस क्या है, ठीक है। फिर हमने बात की कि ओनरशिप के बेसिस पे हम पब्लिक और प्राइवेट में किस तरीके से सेक्टर्स को डिवाइड करते हैं, पब्लिक यानी गवर्नमेंट कंपनीज, प्राइवेट यानी आपके जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स होते हैं। फिर हमने ये देखा कि सरकार की और जिम्मेदारियां क्या होती हैं, ठीक है, डन। चलिए तो इसी के साथ हमारी क्लास को फटाफट से हमने रिवाइज कर लिया फटाफट से भाई, और इसी के साथ अपनी क्लास को करते हैं एंड यानी समाप्त। तो थैंक यू सो मच। उम्मीद है यार बच्चा पार्टी मैंने ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे के अंदर ही आपका चैप्टर वाइंड अप कर दिया है, और इसीलिए क्या है ताकि कम समय में आप इस question, आप चैप्टर को रिवाइज कर पाओ। तो thank you so much guys, इस वीडियो को पूरा देखना और मस्ती करेंगे, मजे करेंगे और भी बहुत सारी चीजें करेंगे। Love you all and take care मेरे बच्चों, बाय। और एक चीज और है भाई, हाय भाई समोसा खा के जाना यार, उससे क्या आता है पावर एनर्जी मस्त एकदम, ठीक है। तो यही बोलना आता तुमको, ठीक है। और अपन करेंगे अगली बार डॉगेज बिस्कुट के साथ कुछ और नया। चलो मैं जा रहा हूं युगांडा, वहां के लोगों को समोसे समोसे खिलाने। Bye bye guys, take care, bye.